Okay, so hello and very good evening to all my dear students. Welcome करता हूं मैं Bharat Panchal. कैसे हो भाई सब? आई होप कि सभी बढ़िया है, बहुत अच्छे जा रही है सभी की लाइफ पढ़ाई एंड मैं क्लियरली विजिबल एंड ऑडिबल हूं आप सबको। जल्दी से यस नो कर दीजिए क्योंकि आज एक बहुत बढ़िया बेहतरीन सेशन करने वाले हैं हम लोग, मजा आने वाला है यार। ऐसा कौन सा session होगा सर, नाम तो लिखा ही हुआ है फिर भी मैं बता देता हूं। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Coordination Compound के बारे में और इतने मतलब अच्छे से कर लेंगे कि आपको कछु भी करने की आवश्यकता नहीं रहेगी इसके बाद। इसमें सब कुछ इतने अच्छे से कर लेंगे कि इसके बाद आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। इसमें हम important question, previous year questions भी करेंगे और कंसेप्ट बढ़िया से समझेंगे। सात नंबर का ये चैप्टर है और एक नंबर कटने नहीं दिया जाएगा। आ जाइए जल्दी से बता दीजिए क्या मैं क्लियरली विजिबल एंड ऑडिबल हूं क्या? Okay, very good evening to all बेटा। सर डी ब्लॉक आधा रह गया। अच्छा डी ब्लॉक की रिएक्शन रह गई है, मैं बता देता हूं आप लोगों को। पहले तो बस सो सॉरी बेटा वो नहीं हो पाया सेशन, क्योंकि आज हमने सोचा छब्बीस जनवरी को क्रिस्प से सेशन रखते हैं, तो हमारे ओपी अंकित सर हैं ही, अंकित सर ने बोला कि अभी Physical Chemistry है उनको न्यूमेरिकल के फॉर्मूला करा दो और स्पेशल पे न्यूमेरिकल करा दो, बच्चों की फिजिकल तो अच्छी हो जाएगी और फिर इसको संभालते हैं इनऑर्गेनिक को। मैंने कहा आप मालिक हो, जो आप बोलो। अंकित सर ओपी कर सकते हो आप लोग कमेंट सेक्शन में, क्योंकि अंकित सर हमेशा सही बोलते हैं जो भी बोलते हैं। चलो कम टाइम सर, फर्स्ट टाइम वाले देख सकते हैं भाई, मस्त समझ में आ जाएगा, मस्त मजा आ जाएगा आपको, मैं गारंटी बोल रहा हूं। बढ़िया कॉपी पेन लेके बैठो, ठीक है। अच्छा डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन होगी, बढ़िया वाले एनसीईआरटी एग्जाम्पल करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होंगे और शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चन होंगे। मतलब मैं आपको ये बताता चलूंगा कि भाई यहां से क्वेश्चन जरूर बनेगा, इसको आप बहुत अच्छे से देख लो। टू दी पॉइंट डेफिनेशन होगी, उनको आपने अच्छे से करना है। चलो सर ठीक है, आप बोलो मान लेते हैं। कितनी वेटेज आती है? सेवन मार्क्स का चैप्टर आता है और ना ऐसे कम ही चैप्टर होते हैं जिसका हर एक टॉपिक इंपॉर्टेंट है, होता है, बट ये वो चैप्टर है जिसका हर एक टॉपिक इंपॉर्टेंट है। क्या क्या है देखिए, अगर मैं बात करूं तो यहां पर स्टार्टिंग में कुछ डेफिनेशंस होती हैं, वो डेफिनेशंस आप लोगों ने अच्छे से करनी है। डेफिनेशंस के बाद आपके पास आ जाते हैं नोमेनक्लेचर। नोमेनक्लेचर से भी क्वेश्चन बन ही जाते हैं, कई बार बने हैं, श्योरली बने हैं। नोमेनक्लेचर के बाद आपके पास आता है आइसोमेरिज्म। आइसोमेरिज्म से भी क्वेश्चन श्योरली बनते हैं। और आइसोमेरिज्म के बाद आपके पास आती है बेटा थ्योरीज।
ठीक है ना। इसका हर एक टॉपिक इंपॉर्टेंट है, चाहे वो आपके पास वैलेंस बॉन्ड थ्योरी है, वैलेंस बॉन्ड थ्योरी सबसे इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आपके पास सीएफटी है, that is crystal field theory, और इसके बाद आपके पास आ जाती है, हम्म, क्या आ जाती है यार इसके बाद, एक तो मैं खुद भूल जाता हूँ बोलते बोलते ना, वर्नर थ्योरी आ जाती है। तो ये हमारे कुछ टॉपिक रहेंगे जिसको हम अच्छे से पढ़ने वाले हैं आज। नेक्स्ट स्पेशल क्लास किस पे करें? देखो बेटा, अब तो डायमंड क्वेश्चंस की सीरीज हम लोग स्टार्ट करेंगे स्पेशल पे। तो कल मैं आपको क्या करवाऊंगा, 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे। किससे रिलेटेड होंगे सर वो? KMnO4 and K2Cr2O7। मैं एक प्रॉमिस करता हूं, आज है 26 तारीख, 26 से मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा अगली 15 तक, 15 तक या 16-17 तक पढ़ा दूंगा, क्योंकि या 20 तक पढ़ा देंगे, 20 तक पढ़ा देंगे। तो हमारे पास ऑलमोस्ट कितने दिन है, 25 दिन है। हर दिन मैं तुम्हें वो टॉपिक कराऊंगा जिसमें से श्योरली 2 से 3 नंबर होंगे, श्योरली। ये जो डायमंड क्वेश्चन की सीरीज है इसमें मैं डेली होगी, ये 15 क्वेश्चन हर एक चैप्टर से होंगे, हर एक टॉपिक से लगभग, कि हाँ यार ये टॉपिक है, जैसे कि सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन में आपके क्वेश्चन कहां से बनते हैं? सॉल्यूशन में आपके क्वेश्चन बनते हैं कोलिगेटिव प्रॉपर्टी से, कि कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज के 15 क्वेश्चन उठा लिए और उससे आपके 2-3 नंबर पक्के। इसके अलावा सॉल्यूशन में कुछ थ्योरीज बन सकती हैं, तो वो 15 क्वेश्चन थ्योरी के उठा लिए, उससे 2-3 नंबर पक्के। मतलब डेली आपके मार्क्स एडिशन होते जाएंगे, मतलब एक भी दिन ऐसा नहीं जाएगा जिस दिन आप जो टॉपिक करोगे 2-3 नंबर पक्के ना हो। क्योंकि देखो यार अब वो टाइम आ चुका है, हमें पढ़ना पड़ेगा, हमें एक्स्ट्रा स्कोरिंग टॉपिक्स की तरफ जाना होगा। मैं गारंटेड बोलता हूं, इन 25-30 दिन भी जो मेरी बातें मान लेता है ना भाई, 50 प्लस आपके कहीं नहीं गए। ये उन बच्चों की बात कर रहा हूं जो जीरो पे है, जो पूरे साल भर से पढ़ रहे हैं, ऑब्वियसली आप लोग 100 के लिए जाओ, 50 प्लस मिनिमम बोल रहा हूं, जितने ज्यादा उसके बाद प्रैक्टिस है, कोई रोक नहीं सकता, ठीक है ना। चलो भाई आगे बढ़ो, कब होने वाला है ये K M N O four K two C R two seven, twenty seven को यार, 27/01। टाइमिंग क्या रखें, दो चांसेस हैं टाइमिंग के, आ, मैं बहुत ज्यादा चांस है 3:30 टू 4:30 में रख दूं, 3:30 से 4:30, बहुत ज्यादा चांस इस बात के हैं, ठीक है। और एक रात को बेसिक ऑफ ऑर्गेनिक की क्लास, क्योंकि संडे से हम लोग ऑर्गेनिक स्टार्ट कर रहे हैं, तो मुझे बहुत ज्यादा बच्चों ने बोला कि सर बेसिक भी कराओ, प्लीज बेसिक करा दो, क्योंकि बेसिक के बिना ऑर्गेनिक समझ में नहीं आएगी। तो कल रात को 9 बजे या 9:15 बजे मैं बेसिक ऑफ ऑर्गेनिक भी कराऊंगा, वो classes totally free of cost होंगी और उन क्लासेस का लिंक आपको मिल जाएगा कहां पर, टेलीग्राम चैनल पे या फिर मेरी कम्युनिटी में। मेरी कम्युनिटी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, Bharat Panchal सर की कम्युनिटी लिखी होगी। और टेलीग्राम चैनल ये रहा हमारा Telegram channel Unacademy class 11 to 12 लिखा, ये यूआरएल है T dot me slash Unacademy class eleven to twelfth. Clear है बेटा? स्टार्ट करें। जीओसी में 3 बार कर लिया, बहुत अच्छी बात है बेटा। देखिए जो पढ़ चुके हैं उनके लिए तो बहुत अच्छी बात है, जो नहीं पढ़े हैं मेरा फर्ज बनता है कि उनकी भी तैयारी करवाऊं। पढ़ते हुए को तो दुनिया पढ़ा रही है बेटा, जो नहीं पढ़े हैं उनका भी तो कुछ करना पड़ेगा ना, तो वहां पर मेरी जिम्मेवारी भी बन जाती है, है ना। तो टेंशन तुम बिल्कुल मत लो, बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। स्टार्ट करें, जोश है। मैं एक बार शेयर कर दूं यार इस क्लास को, क्योंकि मैं मान के चलता हूं हमारी क्लास में मिनिमम 700-800 बच्चे तो आने ही चाहिए। इतने कम बच्चे आएंगे तो कैसे ही चलेगा। और आपसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि इसको अपनी स्टेटस पे लगा सकते हो सो दैट कि ज्यादा बच्चों तक ये बात पहुंच जाए। ये प्रॉमिस है कि बढ़िया से कर देंगे। चलिए तो देखिए स्टार्ट करते हैं। अच्छा, टुडेज होमवर्क क्लास के बाद, क्लास के बाद मैं आपको होमवर्क दूंगा, वो आपने कल करके लाना है, उससे पता चल जाएगा आपको ये चैप्टर कितना अच्छे से आ गया। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, बस ओके। अरे भाई ऐसे मेरे साथ क्यों होता है? ये देखो ये मच्छर है, फिर कहते हो सर आप मच्छर को क्यों मारते हो? ये मच्छर बदतमीज रीडू पे बैठा हुआ है। मैं कह रहा हूं मैंने तो रीडू दबाया ही नहीं, इसकी हत्या करता हूं। चलो भाई, क्या मतलब उसकी मच्छर की आत्मा मक्खी की तरह बदला ले रही है मुझसे।
टॉपिक का नाम है एडिशन कंपाउंड। एडिशन कंपाउंड किसे कहते हैं? नाम से ही क्लियर है। एडिशन का मतलब होता है जो गठबंधन से बनते हैं, जुड़ के बनते हैं। दो या दो से ज्यादा सिंपल कंपाउंड होंगे और वापस में आके जुड़ जाएंगे। Those compounds which are formed by the formed by the combination formed by the combination of two or more two or more simple compounds. किसे बोलते हैं एडिशन कंपाउंड? जो बनते हैं दो या दो से ज्यादा सिंपल कंपाउंड के कॉम्बिनेशन से। हमारे पास दो तरह के एडिशन कंपाउंड्स होते हैं बेटा। पहला आपके पास होता है डबल सोल्ट और दूसरा आपके पास होता है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। पहला होता है डबल सोल्ट और दूसरा होता है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। अब यार ये डबल सोल्ट क्या होता है? A compound which is formed by the by the combination of double, दो कर दो, दो से ज्यादा भी हो सकते हैं, बाकी two simple compound, two simple compounds and stable only in its solid form. सिर्फ कहां पर स्टेबल होगा भैया? सिर्फ इसकी सॉलिड फॉर्म में। अगर आप एक डबल सोल्ट को पकड़ के पानी में डाल दोगे तो भाई को ठंड लग जाएगी, भाई प्राण त्याग देगा, मतलब वो अपनी आइडेंटिटी को लूज कर देगा। लिख सकते हो lose their identity in solution. देखो बेटा एक बात सुनो मेरी ध्यान से, वैसे तो आपको इस लेक्चर के नोट्स टेलीग्राम चैनल से मिल ही जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, बट स्टिल मैं आपको रिकमेंड करूंगा प्लीज प्लीज नोट्स बना लेना, क्योंकि हमारी क्लास जनरली 12 से 1 बजे तक चलती है, रात का टाइम होता है, और रात के टाइम में अगर आप बैठ के देखते रहोगे ना नींद आने लगेगी। मैं नहीं चाहता वो हो, जो दोनों साइड बने रहना चाहिए। D and F block last part left sir. बेटा जी बता चुका हूं ना लास्ट पार्ट के बारे में, बेटा आप थोड़ी लेट हो। एग्जाम्पल करें, हम्म, एग्जांपल कर लेते हैं यहां पर डबल सोल्ट का, K two S O four A L two S O four thrice twenty four H two. इसे क्या बोलते हैं भाई हम लोग, बता दीजिए इसे क्या बोलते हैं? It is known as potash alum. Lab में बनाया भी होगा आपने इसको। It is known as potash alum. इसके अलावा क्या होता है, एक होता है F E S O four N H four twice S O four dot six H two. इसे बोलते हैं मोर साल्ट। क्या बोलते हैं बेटा जिसको? मोर साल्ट बोलते हैं। क्या बोलने वाले हैं? मोर साल्ट। क्या खास बात है इसके बारे में कि ये सिर्फ सॉलिड स्टेट में स्टेबल होता है, एक्वस सॉल्यूशन में ये अपनी आइडेंटिटी को लूज कर देगा। हम्म, अब टॉपिक पे चलते हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड पे, बहुत इंपॉर्टेंट है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड बेटा जी। Coordination compound, coordination compound एक एग्जांपल ले लेता हूं मैं, K four F E C N six. जब आप इसको तोड़ने लगे पानी में डाल के तो ये टूट गया four K positive F E C N six four negative. What is the difference between double salt and coordination compound? बनता ये भी बहुत सारे मॉलिक्यूल्स के एटम आयन मॉलिक्यूल के कॉम्बिनेशन से है, वो भी कॉम्बिनेशन से है। डिफरेंस ये है कि ये सॉलिड स्टेट में भी स्टेबल है, इसके अलावा अगर आप इसको पानी में डाल लोगे ये स्टिल स्टेबल है। इसका ये जो साइडों में ये जो आपने ब्रैकेट लगाया है ये ब्रैकेट ब्रेक नहीं होता। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड जो है वो ब्रेक नहीं होता बेटा, दैट्स वाई, दैट्स वाई। क्लियर होता है सबको? बोलो भाई, क्लियर होता है? क्या लिखोगे? Coordination compound, coordination compound are those molecular compound, those molecular compound which retain, retain का मतलब होता है बचा के रखना, retain their identity, identity in solid state as well as in aqueous solution, aqueous solution. ये है डबल सॉल्ट और कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का मेन डिफरेंस जो आप लोगों को क्लियर होना चाहिए, आपको क्लियर होना चाहिए। अब देखो किसी भी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड को, जैसे मैंने बोला K four F E C N six, एक एक बात समझना बेटा, क्योंकि देखो एक नंबर का या फिर वेरी शॉर्ट आंसर आपका डेफिनेशन से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा, ठीक है ना। एक नंबर का या फिर वेरी शॉर्ट आंसर जो है आपका डेफिनेशन से ही क्वेश्चन बनेगा। यहां पर ये जो आपका के फोर है, जो इस स्फेयर से, इस स्फेयर को पहले तो देखो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड एक फैमिली होती है और फैमिली के लिए एक घर होता है। क्या होता है? एक घर। इस घर को हम लोग बोलते हैं कोऑर्डिनेशन स्फेयर। क्या बोलते हैं बेटा जी? Coordination sphere. फिर एक मेन बंदा होता है, जैसे कि एफई था, इस एफई को हम लोग क्या बोलते हैं? This Fe is known as central metal atom. क्या बोलते हैं इसको? Central metal atom. इस एफई के साथ कुछ जुड़ा होगा, जैसे कि सीएन जुड़े हुए सिक्स, इस सीएन को हम लोग बोलेंगे लिगेंड्स, और इनका जो नंबर है, इस नंबर को हम लोग बोलते हैं कोऑर्डिनेशन नंबर। जो बाहर वाले हैं, बाहर इस तरफ भी हो सकता है, बाहर इस तरफ भी हो सकता है। जैसे अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने बाहर किया था के फोर, ये ब्रेकेबल होता है, ये टूट सकता है। आपने देखा होगा जब हमने इसको पानी में डाला था तो बाहर वाला टूट चुका था। इसे हम लोग क्या बोलते हैं? इट इज नोन एज बेटा जी काउंटर आयन, क्योंकि ब्रेक, ब्रेकेबल है तो इसे हम लोग बोल देते हैं काउंटर आयन। <coughs> क्लियर होता है सबको? आई थिंक तो सबको क्लियर होगा भाई। अब सबसे पहली बात की तरफ चलते हैं कि कोऑर्डिनेशन स्फीयर, कोऑर्डिनेशन स्फीयर या फिर कोऑर्डिनेशन एंटाइटी, एंटिटी भी मतलब मेरी इंग्लिश ऐसी है, थोड़ा समझ जाना, ठीक है ना। मतलब बोलने के अब यार इंग्लिश कोई मदर टंग तो है नहीं कि बिल्कुल प्रॉपर उसको प्रोनाउंस कर सकते हैं, थोड़ा इधर उधर हो जाएंगे, समझ जाना, भावनाओं पे फोकस करना कि हाँ सर कहना क्या चाहते हैं, ठीक है ना। कोऑर्डिनेशन स्फीयर या फिर कोऑर्डिनेशन एंटाइटी किसे कहते हैं? It is the bracket, It is the bracket in which central metal atom, central metal atom and ligands, ligands, sorry, and ligands are <coughs> coordinated to each other, coordinated to each other. ठीक है, ये वो ब्रैकेट होता है या वो स्फेयर होता है जिसमें कि सेंट्रल मेटल एटम और लिगेंड एक दूसरे से जुड़े हुए होंगे। क्लियर है बेटा? आगे बढ़ जाओ, आगे बात कर लेते हैं। इंपॉर्टेंट बात कि हम लोग Coordination Compound को दोबारा डिफाइन कर लो। वो जो हमने Coordination Compound की डेफिनेशन की है वो डेफिनेशन की है with respect to double salt. अब इसकी प्रॉपर डेफिनेशन करते हैं। अगर डिफरेंस ना आया, प्रॉपर आपको बोला गया what is the, what do you mean by coordination compound. Those compounds, those compounds in which central metal atom, central metal atom and ligands are coordinated to each other. Ligands are attached to central metal atom, central metal atom by donating their lone pair of electron. जो ligands हैं वो सेंट्रल मेटल एटम से कैसे जुड़े होंगे बेटा? By donating their lone pair of electron. जैसे कि हमारे पास एक लिगेंड है, कोई भी लिगेंड कोई भी एटम आयन मॉलिक्यूल होगा बेटा जी, समझ लीजिए, चीजें समझ में आने लगेंगी। अब ऐसा नहीं है कि तुम आए क्लास में और एकदम से सब कुछ दिमाग में घुसने लगेगा, ऐसा नहीं है। तुमने पूरे साल भर पढ़ाई नहीं की है और एंड टाइम में जैसे एक दो बच्चे बोल रहे हैं समझ नहीं आ रहा, इतना मुश्किल नहीं है, बहुत सिंपल वे में कराया जा रहा है कि लिगेंड है, लिगेंड के पास सेंट्रल मेटल एटम है, सॉरी लोन पेयर है, तो वह अपने लोन पेयर को डोनेट कर देगा सेंट्रल मेटल एटम को, और यहां पर एक नए तरह का बॉन्ड बनेगा इस तरह से। एंड इस बॉन्ड को क्या बोलते हैं बेटा जी हम लोग, ये जो एरो से दिखाया जाता है, this bond is known as coordinate bond. क्या बोलते हैं इसको? कोऑर्डिनेट बॉन्ड बोलते हैं। अब अगली बात आ जाती है what is coordinate bond. Coordinate bond क्या होता है भाई?
किसे कहा जाएगा coordinate bond? In which atom electron of one atom shared by, shared by both bonded atom. बेटा जी एक एटम के इलेक्ट्रॉन है, इस एल के लिगेंड के इलेक्ट्रॉन थे, बट इनकी शेयरिंग कर ली है दोनों ने, तो हम क्या बोलते हैं? Coordinate bond. अच्छा, यहां पर ये जो एल है ये डोनर है, इसने अपने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को डोनेट किया है, ये डोनर है, और इसने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट किया है, तो ये एक्सेप्टर है। जो डोनर होता है ना उसे आप लोग क्या बोलते हो? जो डोनर होता है उसे आप लोग बोलते हो लुईस बेस। शायद आप लोगों ने डेफिनेशन सुनी भी होगी पहले, बीडी, बीडी, बीडी समझते हो ना? बीडी, बीडी का मतलब होता है जो बेस होते हैं वो डोनेट करते हैं, और जो भाई साहब है जो <coughs> ये क्या कहलाएंगे? इसे हम लोग बोलेंगे लुईस एसिड। सर ये लुईस कौन है? लुईस साइंटिस्ट का नाम है, लुईस कंसेप्ट होता है एसिड बेस का। लुईस एसिड किसे कहते हैं? Which accept lone pair of electron. Lewis base किसे कहते हैं? Which donate lone pair of electron. Clear होता है सबको? I think तो क्लियर होगा भाई। आगे बढ़ो, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है बहुत important central metal atom. Central metal atom किसे कहेंगे सेंट्रल मेटल एटम भाई बताओ? जैसे कि कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में ये सेंट्रल मेटल एटम होती है, ये लिगेंड होता है जिसने अपने इलेक्ट्रॉन दिए होते हैं। ये जो क्या लिखोगे भाई आप लोग? These are, these are main metals, main metals present inside the coordination sphere. कहां प्रेजेंट होती हैं? कोऑर्डिनेशन स्फीयर में, by accepting lone pair of electron from, कहां से लेंगे lone pair of electron? From ligands and generally, generally belongs to, कहां से बिलोंग करती हैं बेटा ये? Generally belongs to D block. शायद आपको याद है, हो सकता है शायद याद ना भी हो, बट मैंने आपको कराया था डी ब्लॉक एलिमेंट्स में कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन। क्या होता है सर कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन? उस टाइम मैंने आपको लिखवाया था कॉम्प्लेक्स का मतलब होता है बेटा जी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। और कोऑर्डिनेशन कंपाउंड बनाने की खास कैपेसिटी होती है सेंट्रल, अ, डी ब्लॉक के एलिमेंट्स के अंदर। डी ब्लॉक के एलिमेंट्स के अंदर क्यों होती है? उनका साइज स्मॉल होता है, उनका न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा होता है, उनके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल होता है। मैंने बढ़िया एग्जांपल दिया था कि विनोद सर है, भारत सर है। भारत सर क्या बोलेंगे? आने दो, आने दो, आने दो, क्योंकि वैकेंट है। डी के पास वैकेंट डी ऑर्बिटल होता है तो वो इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट कर सकता है, दैट्स वाई वो सेंट्रल मेटल एटम का काम करते हैं। तो कौन से हैं भाई थ्री डी सीरीज के एलिमेंट? याद भी होगा, बहुत बढ़िया ट्रिक भी बताई थी, कमेंट सेक्शन में ट्रिक स्पैम करो तो। शीला थी नहीं, सुनो तुम विवाह कर लो मुझसे, फिर कोई नहीं कहेगा जानू। ओ ये विवाह कर लेगा तो कोई क्यों बोलेगा? एससी बोले तो scandium, Ti means titanium, V means vanadium, Cr means chromium, Mn means manganese, Fe means iron, Co means cobalt, Ni means nickel, Cu means copper, Zn means zinc. ये होता है भाई नाम इनका, है ना। अच्छा, ये इनका नाम है जब ये सिर्फ metal atom, central metal atom present हो, बट अगर कभी काउंटर आयन आ जाए, काउंटर आयन आ जाए या हमारे पास एनायनिक कॉम्प्लेक्स हो, एनायनिक कॉम्प्लेक्स जिसमें कॉम्प्लेक्स पे नेगेटिव चार्ज आ जाए, एनायनिक कॉम्प्लेक्स हो या फिर मेटल एटम प्रेजेंट हो, मेटल एटम इज देयर। इस पेन को थोड़ा छोटा करते हैं, ठीक है ना, तब इनके नाम चेंज होने लगते हैं। जैसे क्रोमियम का नाम क्या होने लगेगा बेटा जी? क्रोमियम का नाम होने लगेगा क्रोमेट, मैग्नीज का नाम होने लगेगा मैग्नेट, आयरन का नाम होने लगेगा फेरेट, कोबाल्ट का नाम होने लगेगा कोबाल्टेट, एनआई का नाम, निकल का नाम होने लगेगा निकलेट, कॉपर का नाम होने लगेगा क्यूपरेट और जेडन का नाम होने लगेगा जिंकेट। बेटा जिनकी कॉन्फ़िगरेशन जरूर आनी चाहिए और बहुत अच्छे से आप लोगों को कॉन्फ़िगरेशन करवाई हुई है, बहाना बिल्कुल नहीं सुनूंगा कि सर दोबारा करवा दो प्लीज, ये अच्छी बातें नहीं होती हैं, ठीक है ना।
इसके अलावा भी हो सकता है, है ना, इसके अलावा भी कुछ हो सकती है, जैसे AG, AU, HG, PT, PD, SN, AL, generally यही होती हैं, ठीक है। एजी का नाम क्या होता है बताओ भाई? एजी बोले तो सिल्वर, एयू बोले तो गोल्ड, एचजी बोले तो मर्क्यूरी। अच्छा, बहुत सारे बच्चों को ना एजी एयू के नाम में कंफ्यूजन है। देखो, एक होता है एजी, एक होता है एयू। सिंपल बताता हूं, देखो यार, वैसे अगर प्राइस के हिसाब से इज्जत दें तो गोल्ड ज्यादा इज्जत डिजर्व करता है, गोल्ड को हमें बोलना चाहिए एजी और सिल्वर को बोलना चाहिए हमें एयू। बट कलयुग है, कलयुग है तो क्या होगा, हम गोल्ड को बोलेंगे एयू और सिल्वर को बोलेंगे एजी। सुनते हो क्या? कलयुग है, नाम चेंज हो गए हैं इनके, ठीक है ना। PT is platinum, PD is palladium, SN is tin, AL is aluminium, ठीक है बेटा। अब इनके नाम कर दो। एजी को क्या बोलेंगे? AG is known as argentate. Gold को क्या बोलेंगे? ओरेट। मरकरी को क्या बोलेंगे? मर्क्यूरेट। प्लेटिनम को क्या बोलेंगे? प्लेटिनेट। पैलेडियम को क्या बोलेंगे? पैलेडेट। टीन, एसएन को क्या बोलेंगे? स्टेनेट। और एल्यूमिनियम को क्या बोलेंगे bro? Aluminium is known as aluminate. क्या बोल देंगे इसको? एल्यूमिनेट बोल देंगे, ठीक है ना। आगे बढ़े ब्रो, आगे बढ़े। आई थिंक तो क्लियर होगा सबको। अच्छा, ये अनायनिक कॉम्प्लेक्स वाला कंसेप्ट सीख लो। कॉम्प्लेक्स के कई तरह, अच्छा कॉम्प्लेक्स वर्ड जो यूज होगा ना वो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के लिए यूज होगा। कॉम्प्लेक्स वर्ड जो यूज होगा वो किसके लिए यूज होगा? Coordination Compounds के लिए यूज होगा। तो यहां पर क्लासिफिकेशन, of coordination compound. तो यहां पर आप लोग लिख सकते हो सबसे पहले कटायनिक कॉम्प्लेक्स, फिर लिख सकते हो अनायनिक कॉम्प्लेक्स, अनायनिक कॉम्प्लेक्स, और फिर लिख सकते हो न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स, न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स। वैसे तो सब कुछ नाम से ही क्लियर हो गया होगा। कटायनिक कॉम्प्लेक्स किसे कहेंगे भाई? दोज कॉम्प्लेक्स विच कैरी कौन सा चार्ज? पॉजिटिव चार्ज। जैसे कि हमारे पास है P T N S three four, N S three four two positive, अगर पॉजिटिव चार्ज है तो कटायनिक कॉम्प्लेक्स। जैसे F E C N six three negative, अगर कॉम्प्लेक्स पे नेगेटिव चार्ज आ गया तो अनायनिक कॉम्प्लेक्स। और जैसे कोई चार्ज ना आए, जैसे कि एन आई सी ओ फोर, यहां पर कॉम्प्लेक्स पे कोई चार्ज नहीं है तो बेटा जी आप इसे क्या बोल देने वाले हो? न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स बोल दोगे। क्या बोल दोगे? न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स। अब सबसे जरूरी क्या होता है ब्रो? सबसे जरूरी होता है लिगेंड्स। क्या जरूरी होता है भाई? लिगेंड्स। लिगेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए हर एक चैप्टर का ना एक कोर टॉपिक होता है जिसमें हम मान के चलते हैं कि यार अगर ये नहीं आया तो चैप्टर नहीं आया। लिगेंड्स वो टॉपिक है। जैसे अगर डी एंड एफ ब्लॉक में मैं बात करता हूं, डी एंड एफ ब्लॉक में वो टॉपिक कौन सा था बेटा जी? डी एंड एफ ब्लॉक में वो टॉपिक था इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। इस चैप्टर में वो टॉपिक है लिगेंड्स। लिगेंड्स कौन क्या होते हैं? These those atom, ion और molecule which are attached, attached to central metal atom, central metal atom by donating their lone pair of electron, जो कि सेंट्रल मेटल एटम से जुड़े होते हैं by donating their lone pair of electron. जैसे कि ये था एम लिगेंड था, लिगेंड ने अपने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन दिए और यहां पर आपको देखने को मिल गया कुछ इस तरह से, और उनके बीच में कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन गया था। कई तरह के हो सकते हैं, ठीक है ना। ये हमारे पास लिगेंड्स की अगर मैं बात करता हूं, लिगेंड्स हमारे पास हो सकते हैं जैसे अनायनिक, Negative ligand, negative ligand, negative ligand कौन कौन से हैं? जैसे F negative, C L negative, B R negative, C N negative, ये। इसके बाद हमारे पास आ जाते हैं, अ, पॉजिटिव भी होते हैं, बट पॉजिटिव हमारे सिलेबस में नहीं है, डिस्कस नहीं करते हैं हम लोग। न्यूट्रल लिगेंड्स की बात कर देते हैं। न्यूट्रल लिगेंड्स, देखिए किसी के पास लोन पेयर होंगे तो अपने लोन पेयर को डोनेट कर पाएगा, और अगर डोनेट कर पाएगा तो वो लिगेंड कहलाया जाएगा। जैसे कि एच टू ओ, जैसे कि एन एच थ्री, इनके पास लोन पेयर है तो ये अपने लोन पेयर डोनेट कर सकते हैं, तो ये लिगेंड्स कहलाएँगे। क्लियर है बेटा? यस और नो बोलो। आई थिंक तो क्लियर होगा सबको। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है डेंटिसिटी। डेंटिसिटी, डेंटिसिटी क्या होता है? Total number of sites through which, through which a ligand is attached, a ligand is attached to central metal atom. वो टोटल नंबर ऑफ साइट्स कितनी है जिसके थ्रू एक लिगेंड सेंट्रल मेटल एटम से जुड़ा होगा, हम्म, उसी को हम लोग इसकी डेंटिसिटी बोल देते हैं। इस तरह से हम लिगेंड्स की क्लासिफिकेशन कर सकते हैं। जैसे कि सबसे पहले हमारे पास आ गया मोनोडेंटेट। मोनोडेंटेट किसे कहेंगे? जो मोनो नाम से ही क्लियर है, मोनो मतलब वन, जो एक साइड से जुड़ते हैं, which attach to the central metal atom through one side, या फिर which have one donor atom, which have one donor atom, जिसमें एक इलेक्ट्रॉन देने वाला एटम होगा। जैसे कि एफ नेगेटिव था, सी एल नेगेटिव था, बी आर नेगेटिव था, ये सब मोनोडेंटेट लिगेंड है, ठीक है। या फिर अभी क्या था, एच टू ओ, जैसे कि एन एच थ्री, ठीक है ना, ये सब मोनोडेंटेट है। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूं तो नेक्स्ट हमारे पास आते हैं बाइडेंटेट लिगेंड। बाइडेंटेट लिगेंड किसे कहेंगे बेटा? बाई नाम से ही क्लियर है, two, those ligands which have two donor atom. अगर किसी के पास दो डोनर एटम आ जाए, ठीक है ना। एग्जाम्पल की बात करूं तो यहां पर एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल होगा ऑक्सालेटो। ऑक्सालेटो, ऑक्सालेटो OX से रिप्रेजेंट करते हैं इसको, ऑक्सैलिक एसिड से बना है। ऑक्सैलिक एसिड का फॉर्मूला क्या होता है? C double H C double H, ठीक है। इसका एच काट दो तो इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाता है, और नेगेटिव चार्ज किसकी पहचान है? नेगेटिव चार्ज पहचान होता है कि इसके पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है, ये इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है। क्लियर है कि नहीं? आगे मूव करें, नेक्स्ट बात करें बेटा। नेक्स्ट बाइडेंटेट का और एग्जांपल एक बहुत famous, ethylene diamine. Ethylene diamine, ethylene diamine को हम लोग ई एन से रिप्रेजेंट करते हैं। फॉर्मूला होता है इसका C H two, C H two, N H two, N H two. और बेटा जी ये ना एक कॉम्प्लेक्स लिगेंड है, जो इथाइलिन डायमाइन है ये कॉम्प्लेक्स लिगेंड है। सर हमें कैसे सपने आएंगे कि कौन कॉम्प्लेक्स लिगेंड है कौन नॉर्मल है? कॉम्प्लेक्स लिगेंड वो होते हैं जिनके नाम में ऑलरेडी डाई ट्राई आ जाता है, जिनके नाम में ऑलरेडी डाई ट्राई आ जाता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? Complex ligand. इसके अलावा एक और बढ़िया एग्जांपल है ग्लाइसिनेटो। ग्लाइसिनेटो, ग्लाइसिनेटो क्या होता है भाई? ग्लाइसिन आप लोगों ने सुना होगा। ग्लाइसिन क्या होता है? सी एच टू, यहां पर एन एच टू और यहां पर सी डबल ओ नेगेटिव। तो ये हमारे पास होता है ग्लाइसिनेटो। क्लियर है? इसको जी एल वाई से रिप्रेजेंट कर देते हैं, G L Y. Most important होता है बेटा जी, मोस्ट इंपॉर्टेंट, जिसके आने के चांसेस बहुत ज्यादा है। अगर डेफिनेशन आई तो इसकी आ सकती है। पॉलीडेंटेट लिगेंड क्या होते हैं? पॉलीडेंटेट लिगेंड भाई किसे कहा जाएगा? Polydentate ligand which have more than two donor atom. अगर किसी के पास भी दो से ज्यादा डोनर एटम है, which have more than two donor atom, अगर किसी के पास दो से ज्यादा डोनर एटम है, और इसका बहुत बढ़िया एग्जांपल होता है EDTA, EDTA, EDTA। EDTA की फुल फॉर्म क्या होती है? Ethylene diamine, ethylene diamine tetra acetato ion, ethylene diamine tetra acetato ion बेटा। अब यहां से इथ पे आओ, इथ का मतलब कितने कार्बन होता है? इथ मींस होता है दो कार्बन, डायमाइन यानी दो nitrogen, acetato ion, acetato ion word निकल के आया है एसिटिक एसिड से, और जब आप टेट्रा है, टेट्रा का मतलब चार, और लिंक करोगे कुछ इस तरह से C H two C double O negative, C H two C double O negative. Similarly इधर भी C H two C double O negative, C H two C double O negative. इधर यहां पर आएगा सी एच टू, यहां पर आएगा सी एच टू। बहुत बार इससे क्वेश्चन एक आ जाता है कि इसके पास कितने डोनर एटम हैं। बहुत बार एक बढ़िया क्वेश्चन आता है कि इसके पास डोनर एटम कितने हैं, तो देख के सबको लगेगा कि चार नेगेटिव हैं, चार जगह पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बड़ी है तो वो चार जगह से डोनेट करेगा, बट इसके पास सिक्स डोनर एटम है। सिक्स डोनर एटम कैसे हुए सर? देखो एक दो तीन चार पांच और ये छह। तो अगर कोई आपसे पूछे ईडीटीए की डेंटिसिटी कितनी है तो वो सिक्स है। वो एक हेक्साडेंटेट लिगेंड है। कैसा लिगेंड है बेटा जी? वो एक हेक्साडेंटेट लिगेंड है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है हंड्रेड परसेंट श्योर चांसेस हैं कि आपको आ जाए पेपर में एम्बीडेंटेट लिगेंड। एम्बीडेंटेट लिगेंड, एम्बी। अगर मैं इस एम शब्द को हटा दूं तो ये बन जाएगा बाइडेंटेट। बाइडेंटेट जिसमें दो की शक्तियां हैं, जिसमें क्षमता है दो साइड से जुड़ने की, बट मैंने यहां पर एक शब्द लगा दिया एम, जुड़ नहीं पाएंगे। मैंने लिखा पॉसिबल, मींस वो चीज हो सकती है, और अगर हम उसमें I am लगा दें आगे, इम्पॉसिबल, मीनिंग चेंज हो गया। हिंदी में बोलते हैं सत्य, सच है, असत्य, वो अ लगने से उसका मीनिंग चेंज हो जाता है। सिमिलरली यहां पर भी बाइडेंटेट लिगेंड्स किस कौन से होते हैं, जिसमें शक्ति है दो साइड से जुड़ने की, कैपेबिलिटी है, बट वो एक टाइम में एक ही साइड से जुड़ेगा। जैसे कि एबी डिविलियर्स के बारे में सबने सुना होगा कभी ना कभी, है ना। उसको मिस्टर 360 बोला जाता था क्योंकि वो लेफ्टी राइटी दोनों साइड से खेल देता था, बट एक बॉल पे या तो वो लेफ्टी मारेगा या फिर वो राइटी मारेगा। सेम एम्बिडेंटेट भी लिगेंड्स वैसे ही होते हैं। डिफाइन किस तरह से करोगे? Those ligands, those ligands which have, what they have bro, which have two donor atoms, जिसके पास दो डोनर एटम है, but they attached to central metal atom, central metal atom from one side in one time, but वो एक टाइम में एक ही साइड से जुड़ पाएँगे, सिर्फ एक ही डोनर एटम का यूज कर पाएँगे। एग्जाम्पल बहुत बेहतरीन सीएन है, सीएन सी की तरफ से भी जुड़ सकता है, एन की तरफ से भी जुड़ सकता है, बट एक टाइम में या तो ये सी की तरफ से जुड़ेगा, अगर ये सी की तरफ से जुड़ेगा तो इसका नाम हो जाएगा साइनो या साइनिडो, या फिर ये एन की तरफ से जुड़ेगा, एन की तरफ से जुड़ेगा तो इसका नाम हो जाएगा <coughs> आइसोसाइनिडो। ये कंसेप्ट आप ऑर्गेनिक में भी पढ़ते हो, आइसोसाइनिडो, अच्छा रहेगा अभी पढ़ लो। दूसरा एग्जांपल करते हैं, NO2 है, NO2 N की तरफ से भी जुड़ सकता है, अगर ये N की तरफ से जुड़ा तो इसे बोलेंगे नाइट्रेटो O, और अगर ये O की तरफ से जुड़ा तो इसे बोलेंगे, गलत बोल रहा हूं, N की तरफ से जुड़ा तो नाइट्रेटो N, अगर O की तरफ से जुड़ा तो नाइट्रेटो O। SCN है, SCN है, अगर ये S की तरफ से जुड़ा तो थायोसाइनो, थायोसाइनो, और अगर ये N की तरफ से जुड़ा तो हो जाएगा आइसो थायोसाइनो, आइसोथायोसाइनो बेटा। क्लियर है? एम्बिडेंटेट लिगेंड सबको क्लियर है? Those ligands which have two donor atom, जिसमें दो साइड से जुड़ने की शक्ति है, बट वो एक टाइम में एक ही शक्ति का प्रयोग कर पाएँगे, सिर्फ एक साइड से ही जुड़ पाएँगे। आगे मूव करें, आगे मूव करें मेरे बबलू, चलो भाया आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है भाई हमारे पास पॉलीडेंटेट लिगेंड। अच्छा पॉली हो चुका है, chelate, chelate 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 chelate, hundred percent sure बोला था ना स्टार्टिंग में, श्योर शॉर्ट क्वेश्चन भी बताऊँगा जिसके आने के चांसेस हंड्रेड परसेंट। चिलेट बहुत ज्यादा चांस है ये कि ये टॉपिक आए आपके सामने। चिलेट क्या होता है? जब कोई बाइडेंटेट लिगेंड जुड़ेगा सेंट्रल मेटल एटम से और एक रिंग बना देगा, एक रिंग बना देगा, बंद स्ट्रक्चर बना देगा, तो उस कंपाउंड को हम लोग बोलेंगे चिलेट। इस इफेक्ट को हम लोग बोलते हैं चिलेशन इफेक्ट। जिस लिगेंड का यूज किया गया है उस लिगेंड को बोलते हैं चिलेटिंग लिगेंड। एक एक बात दोबारा से समझाता हूं क्या बोलते हैं। When a, when a bidentate और polydentate, when a bidentate और polydentate ligand attached, attached to central metal atom to central metal atom and a ring is formed, ring is formed, एक रिंग बन जाए। Complex thus formed is called, इस कॉम्प्लेक्स को क्या बोलोगे मेरे बबलुओ? Chelate ligand used in chelate formation called, क्या बोलेंगे उसको? Chelating ligand, chelating ligand. And this effect, this effect is called, क्या बोलेंगे बेटा जिसको? Chelation effect, chelation effect. Clear है? मैं बना के दिखाता हूं। जैसे कि आपके पास है N I E N two, N ethane one two diamine या इथाइलिन डाइमाइन को बोलते हैं, कुछ इस तरह से बन जाएगा। C H two, C H two, N H two, N H two, दो ई एन है ना, ये तो एक एन हो गया, एक एन इधर लगा दो, C H two, C H two, N H two, N H two. Ring बन रही है बेटा जी, ये देखो ये रिंग बन रही है। ये जो देखिए, जब एक बाइडेंटेंट या फिर पॉलीडेंटेंट लिगेंड जुड़ेगा सेंट्रल मेटल एटम के साथ और एक रिंग बन जाएगी, उस रिंग की फॉर्मेशन को हम लोग चिलेट बोलते हैं। याद रखिए, chelates are more stable. Sir ji question कराओ ना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन प्लीज। करेंगे, दस पंद्रह मिनट रुक जाओ, थोड़ा सा कंसेप्ट समझ लो, फिर बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे। हम्म, chelates are more stable than normal complex. एक नॉर्मल कॉम्प्लेक्स से चिलेट हमेशा ज्यादा स्टेबल होता है, हमेशा। और हमें कैसे पता चलेगा कहीं पर चिलेट बन रहा है कि नहीं? अगर वहां पर बाइडेंटेट लिगेंड है तो चिलेट बन रहा होगा। क्लियर है बेटा? आगे मूव करें, अगर सबने नोट किया तो आई थिंक तो कर लिया होगा मेरे बबलुओं ने भाई, सबने नोट। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है हमारे पास। हाँ, तो लिगेंड्स की ये एक टेबल है और ये टेबल अच्छे से कर लो।
इससे रिलेटेड सारे क्वेश्चन अब इस चैप्टर में आगे बनेंगे। अनायनिक लिगेंड, कटायनिक तो सिलेबस में नहीं है, न्यूट्रल। अनायनिक दो तरह के होंगे, मोनोडेंटेट एंड बाइडेंटेट। मोनोडेंटेट और बाइडेंटेट। मोनोडेंटेट जो एक साइड से जुड़ेंगे, बाइडेंटेट जो दो साइड से जुड़ेंगे। न्यूट्रल दो तरह के होंगे, मोनोडेंटेट और बाइडेंटेट। ठीक है बेटा, ये टेबल अच्छे से देख लेनी है, बहुत अच्छे से इसको कर लेना है। तो करते हैं अनायनिक लिगेंड की एक सिंपल ट्रिक बता रहा हूं। अनायनिक लिगेंड्स का आप नाम देखोगे तो ओ से एंड होता है, ओ से। और ये जो लिगेंड्स होते हैं ना, कई बार ऐसा भी हो जाता है कि ये लिगेंड के रूप में नहीं आते, काउंटर आयन के रूप में आते हैं। आगे क्वेश्चन समझ में आएगा तुम्हें, मैंने क्या बोलना चाह रहा हूं, रिपीट करता हूं कि लिगेंड्स कई बार लिगेंड्स के रूप में नहीं आते, काउंटर आयन के रूप में आते हैं। तब उसका जो ओ है वो कट जाता है, नॉर्मल नाम आ जाता है। जैसे मैं समझाता हूं, लिख लीजिए बेटा, साथ साथ चाहो तो लिख लो। इसे बोल लेंगे फ्लोरिडो, क्योंकि इसके बाद सारा चैप्टर इसी पे है, इसके बिना समझ में नहीं आएगा। अच्छे से लिख लो, फ्लोरिडो पे एफ नेगेटिव। अच्छा, जितना चार्ज लिख रहा हूं वो चार्ज मस्ट है, चार्ज बहुत इंपॉर्टेंट है, चार्ज आपको क्लियर रहना चाहिए। चार्ज भी लिख लेना साथ साथ, बहुत सारे बच्चे फिर यहीं पे हैंग होते हैं। इसके बाद सारा चैप्टर सिंपल है, इसको अच्छे से पढ़ लो। Chlorido Cl negative, bromido Br negative, iodido I negative, hydroxo OH negative, nitrito nitrato N is NO2 negative, nitrito O ONO negative, nitrato HNO3 negative. ठीक है ना। इसके अलावा cyano CN negative, isocyano NC negative, thiocyano S C N negative, isothiocyano, isothiocyano, N C S negative. Clear है? बाइडेंटेंट की मैं बात कर लूं, बाइडेंटेंट जैसे कि सबसे बढ़िया एग्जांपल है ऑक्सालेटो। ऑक्सालेटो को याद रखिए हम OX से रिप्रेजेंट करते हैं और फॉर्मूला होता है इसका ऐसे C double O negative double O negative, या फिर आप इसे C two O four two negative भी बोल सकते हो। इसके अलावा ग्लाइसिनेटो, ग्लाइसिनेटो, ग्लाइसिनेटो क्या था? C H two N H two C double O negative. अच्छा, इसमें मैं, अ, ऊपर लिख दे रहा हूं, एक होता है सल्फेटो, सल्फेटो पे S O four two negative, ठीक है, जनरली यही रहते हैं। मोनोडेंटेट पे आ जाओ, मोनोडेंटेट का बढ़िया, सबसे बढ़िया एग्जांपल है अमाइन। अच्छा, इन पे जीरो चार्ज रहता है, चाहे कुछ भी हो जाए इन पे जीरो चार्ज रहेगा, नाम ही न्यूट्रल है। Amine, amine is N H three. Aqua, aqua word is use for water, H two O. Carbonyl, carbonyl is CO. Nitrosyl, nitrosyl is known as NO. Thionyl, thionyl is SO. इसके बाद thiocarbonyl, thiocarbonyl is CS. Methyl amine, methyl amine C H three N H two, C H three N H two. Phosphine, phosphine is P S three. एक होता है ट्राई फिनाइल, ट्राईफिनाइल फॉस्फिन, पी पी एस थ्राइस। याद रखिए, अगर किसी लिगेंड के नाम में ऑलरेडी डाई ट्राई आ जाता है तो उसे हम लोग कॉम्प्लेक्स लिगेंड बोलते हैं। अगर किसी के नाम में ऑलरेडी डाई ट्राई आ जाता है तो उसे हम लोग कॉम्प्लेक्स लिगेंड बोलते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा जी, ठीक है। बाइडेंटेंट की बात कर लें, बाइडेंटेंट की बात कर लें तो एक बहुत बढ़िया एग्जांपल है इथाइलिन डाइअमाइन, बार बार यही याद आएगा, इथाइलिन डाइअमाइन। इथाइलिन डाइअमाइन को हम लोग ई एन से रिप्रेजेंट करते हैं। फॉर्मूला होता है C H two, C H two, N H two, N H two. बहुत जरूरी है इनके नाम, बहुत जरूरी है इनके चार्ज, एक बार नोट कर लो जल्दी से, कोई बच्चा रहने ना पाए।
नोट किया, स्टार्ट करें नेक्स्ट। अच्छा एक दो चीजें और सीख लो यार, छोटा टॉपिक और सीख लो। Coordination number, total number of, total number of coordinate bond, total number of coordinate bond formed by ligands, total number of coordinate bond formed by ligands with central metal atom, कि जो लिगेंड्स है वो सेंट्रल मेटल एटम के साथ टोटल कितने बॉन्ड बना रहे हैं वही उसकी कोऑर्डिनेशन नंबर होता है। हम्म, जैसे कि आपके पास है F E C L C L six, यहां पर कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होगा? अब आपको पता है सी एल एक मोनोडेंटेट लिगेंड है, एक सी एल एक बॉन्ड बना सकता है, तो छह सी एल कितने बॉन्ड बना सकते हैं भाई? छह सी एल छह बॉन्ड बना सकते हैं, तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर हो जाएगा सिक्स। जैसे कि N I E N twice है, अब ई एन इथाइलिन डाइमाइन एक बाइडेंटेट लिगेंड है, एक में ही दो की शक्ति है, एक ही दो तरफ से बॉन्ड बना सकता है, तो दो कितनी तरफ से बॉन्ड बना सकते हैं भाई? कोऑर्डिनेशन नंबर यहां पर कितना आ जाएगा? फोर आ जाएगा। कितना आ जाएगा कोऑर्डिनेशन नंबर बेटा जी? यहां पर आपका फोर आ जाएगा। आगे जैसे कि N I N S three twice E N है, कमेंट सेक्शन में बता दीजिए इसका कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होगा, N I N S three twice E N का।
वेरी गुड, कैसे हो जाएगा भाई? एन एच थ्री एक मोनोडेंटेट लिगेंड है, एक साइड से जुड़ता है तो दो कितनी साइड जुड़ जाएंगे, दो, और ई एन अकेले में ही दो की शक्ति है, तो यहां से कोऑर्डिनेशन में कितना हो जाएगा, फोर। नेक्स्ट है बेटा, नेक्स्ट है हमारे पास ऑक्सीडेशन स्टेट या फिर ऑक्सीडेशन नंबर। ऑक्सीडेशन नंबर क्या होता है? Total charge present appear on central metal atom, total charge appear on central metal atom when all ligands, all ligands are removed. जब आप सारे लिगेंड को रिमूव कर दोगे सेंट्रल मेटल एटम के ऊपर, उस टाइम जो चार्ज आएगा उसे हम लोग क्या बोलेंगे भाई? <coughs> उस टाइम उसे क्या बोलेंगे? ऑक्सीडेशन स्टेट बोलेंगे। एग्जांपल देता हूं, जैसे कि इस वाले को ले लेते हैं ना, F E C L six three negative. F E की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है तो एफ ई को क्या मान लोगे, एक्स। सी एल कितने हैं, छह। सी एल पे कितना चार्ज होता है बेटा जी? ऊपर पिछली साइड सी एल का चार्ज लिखवाया था, सी एल पे कितना चार्ज होता है? सी एल पे चार्ज होता है माइनस वन इज इक्वल टू में इस पूरे पे माइनस थ्री, माइनस का सिक्स उधर जाएगा, प्लस का six, six minus three, X is equal to कितना हो जाएगा यहाँ से थ्री। ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आ जाएगी यहाँ से, थ्री आ जाएगी भाई। गेटिंग माय पॉइंट और नोट? आई होप तो समझ रहे हो, दोबारा समझाता हूँ। जैसे कि C U C N three, C U C N four, three minus है। कमेंट सेक्शन बताओ इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आ जाएगी। C U C N four three minus की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आ जाएगी बेटा?
चलिए सी यू को क्या मान लोगे, एक्स, सी एन कितने हैं, चार, सी एन पे charge minus one is equal to में माइनस थ्री। बेटा चार्ज मस्ट है, लिगेंड्स का चार्ज आपको जरूर पता होना चाहिए। तो ये x माइनस का फोर उधर जाके प्लस का four, x four minus three, x is equal to one. Clear होती है बात? आई थिंक तो क्लियर होगी सबको। हम्म, कितना चार्ज आएगा यही नहीं पता चल रहा। भावेश भाई लिखवाया तो है, आई थिंक ये लिखवाया तो था भाई। सी एन पे कितना चार्ज होता है, सी एन पे माइनस का वन लिखवा तो रखा है, और मैंने स्पेशली बोला है कि इसको अच्छे से कर लीजिए आप लोग। हम्म, इसको अच्छे से कर लीजिए बेटा, यही चीज तो बोली है और यही मेन भी है। आगे बढ़े, नेक्स्ट। चलिए बेटा स्टार्ट करते हैं नोमेनक्लेचर, बढ़िया बढ़िया एग्जांपल के साथ। नोमेनक्लेचर, नोमेनक्लेचर का मतलब होता है नामकरण करना, नामकरण करना। सबसे सिंपल से स्टार्ट करते हैं। जैसे कि हमारे पास क्या होता है, coordination sphere, central metal atom, ligand, और लिगेंड का कुछ ना कुछ नंबर। अगर आपको सिर्फ ये दे रखा है तो इसका नाम पहले, इसका नाम बीच में और इसका नाम बाद में। एन, एन क्या है, एन नंबर होता है, नंबर ऑफ लिगेंड्स। अगर टू है तो उसे बोल देंगे डाई, थ्री है तो उसे बोल देंगे ट्राई, फोर है तो उसे बोल देंगे टेट्रा, फाइव है तो उसे बोल देंगे पेंटा, सिक्स है तो उसे बोल देंगे हेक्सा। और अगर ये जो लिगेंड्स हैं ये आपके कैसे हो जाए, कॉम्प्लेक्स लिगेंड, कॉम्प्लेक्स लिगेंड्स के केस में four, okay, four complex ligand. Complex के लिए क्या आएगा, दो को क्या बोलेंगे बेटा, बिस, तीन को क्या बोलेंगे, ट्रिस, चार को क्या बोलेंगे, टेट्राकिस, पांच को क्या बोलेंगे, पेंटाकिस, छह को क्या बोलेंगे, हेक्साकिस। इस तरह से नाम हो जाते हैं। अच्छा, ये मैंने बता दिया कि अगर आपके पास सिर्फ स्फीयर है तो नंबर का नाम पहले, फिर लिगेंड और सबसे लास्ट में सेंट्रल मेटल एटम। अगर यहां पर कुछ दे रखा है, मान के चलो पहले कुछ दे रखा है स्फीयर के स्टार्ट होने से पहले, तो उसका नाम सबसे पहले आता है। अगर स्फीयर के बाद कुछ दे रखा है तो उसका नाम सबसे बाद में आ जाता है। और अगर यहां पर कुछ चार्ज है तो लास्ट में हम आयन लिख देते हैं। क्लियर है? स्टार्ट करते हैं सबसे सिंपल एग्जांपल से। जैसे कि आपके पास है एन आई C O four, तो इसका नाम क्या हो जाएगा? ये सबसे सिंपल है, सबसे सिंपल है। मैं क्या करूंगा भाई, फोर को बोल लूंगा, फोर को क्या बोल देंगे? टेट्रा। और सीओ का नाम क्या है बेटा जी, पीछे किया है आप लोगों ने, टेट्रा कार्बोनिल। और एन आई को क्या बोलेंगे हम लोग, N I is known as, N I is known as nickel. Nickel की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी पड़ेगी। ऑक्सीडेशन स्टेट निकालने के लिए निकल को एक्स मान लेंगे। सीओ फोर है, सीओ पे कितना चार्ज होता है बोलो, सीओ पे कितना चार्ज होता है? जीरो। इज इक्वल टू में इस पूरे के ऊपर कोई चार्ज नहीं दे रखा तो इज इक्वल टू में जीरो, एक्स इज इक्वल टू कितना हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। तो टेट्रा कार्बोनिल निकल, और बेटा जी यहां पर क्या आ जाएगा आपका? जीरो आ जाएगी इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट। क्लियर है? थोड़ा आगे बढ़ते हैं, मान के चलो ये आ गया N I C O four, N I C O four और इस पे चार्ज आ गया टू पॉजिटिव। इसको कैसे करेंगे? मैंने आपको बताया है कि अगर ये है सिंपल तो पहले number ligand centre metal atom चार हैं तो क्या बोलेंगे बेटा जिसको चार को क्या बोल देंगे? टेट्रा। सीओ को क्या बोल देंगे? कार्बोनिल। और एनआई को क्या बोल देंगे? निकल। क्या बोल देंगे? निकल। और लास्ट में क्या लगाएंगे? आयन जरूर लगाएंगे। सर लास्ट में आयन क्यों लगाया बताओ भाई, लास्ट में आयन क्यों लगाया हमने? लास्ट में आयन इसीलिए लगाया है बिकॉज यहां पर चार्ज प्रेजेंट है, ठीक है ना। अब इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी पड़ेगी, मस्ट है, सेंट्रल मेटल एटम जो होता है ना उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी पड़ेगी। निकल को एक्स, सीओ फोर, सीओ पे कितना चार्ज होता है? जीरो, इज इक्वल टू में इस पूरे पे charge plus two, X is equal to कितना हो जाएगा? प्लस टू, तो यहां से टू आ जाएगा। गेटिंग माय पॉइंट और नोट बेटा? बोलो क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? बोलिए। आई थिंक तो आ रही होगी भाई, जरूरी भी है कि समझ में आ जाए। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा और केस एडवांस करते हैं। जैसे कि पेपर में आ गया N I C L four, C L four two negative. पहली बात तो मुझे ये बताओ, ये कटायनिक कॉम्प्लेक्स है, अनायनिक कॉम्प्लेक्स है, न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स है, कैसा कॉम्प्लेक्स है ये हमारे पास बेटा जी? ये हमारे पास सर ऑर्गेनिक कब कौन सा चैप्टर होगा? तो मैं आप सबको क्लियर कर दूं, संडे से हम लोग ऑर्गेनिक केमिस्ट्री स्टार्ट कर रहे हैं, बट उससे पहले मैं आपको बेसिक करवाऊंगा, और बेसिक कहां पर करवाऊंगा, Free Special Classes में करवा दूंगा, ठीक है ना। और उसके लिए आप लोग टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, जो भी मेरी Free Special Classes होंगी। बेटा जी ये हमारे पास अनायनिक कॉम्प्लेक्स है, और सिंस ये हमारे पास अनायनिक कॉम्प्लेक्स है, अनायनिक कॉम्प्लेक्स में सेंट्रल मेटल एटम का नाम जो है वो चेंज हो जाता है। सेंट्रल मेटल एटम का जो नाम, नाम है वो चेंज हो जाता है। चलो भाई ठीक है सर, देखते हैं। तो सबसे पहली बात, अब इसके आगे पीछे कुछ नहीं है, तो पहले इसका नाम नंबर मेंशन करेंगे। चार को क्या बोल देंगे, टेट्रा। सीएल को क्या बोलेंगे, क्लोरिडो, टेट्रा क्लोरिडो। एनआई का नाम क्या होगा, निकल। बहुत सारे बच्चों को लगता है निकल होगा, बट इसका नाम होगा निकलेट। क्या नाम होगा बेटा जिसका, निकलेट होगा। निकलेट क्यों होगा, क्योंकि एक अनायनिक कॉम्प्लेक्स है, ऊपर नेगेटिव चार्ज है, और अगर नेगेटिव चार्ज हो तो नाम चेंज हो जाते हैं। ये कब बोला सर आपने, दिखा देते हैं भाई कब बोला। ये है, ये मेटल्स के नाम है, और फिर इनके नाम चेंज हुए पड़े हैं, क्रोमेट, मैग्नेट, फेरेट, कोबाल्टेट। या तो अनायनिक कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स हो या फिर मेटल एटम प्रेजेंट हो, सेंट्रल मेटल एटम के अलावा भी कोई मेटल एटम प्रेजेंट हो तो नाम <coughs> जो है वो चेंज हो जाते हैं। बट अब क्या करेगी, तुम लोग सीरियस लेते ही नहीं हो, ठीक है ना। निकलेट, यहाँ पे ब्रैकेट, और लास्ट में क्या लगेगा, आयन। आयन क्यों लगा, कोज ऊपर चार्ज रखा, ऊपर चार्ज है तो आयन लगेगा लगेगा, ठीक है बेटा। अब निकल की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी पड़ेगी। निकल को क्या मान लोगे, एक्स, सीएल कितने हैं, चार, सीएल माइनस वन और इज इक्वल टू में माइनस टू एक्स, ये फोर माइनस वन। अब देखो एक होते हैं नॉर्मल मैथ के स्टूडेंट, एक होते हैं भारत सर के अल्ट्रा प्रो मैक्स, वो क्या करेंगे, plus four minus one plus three, plus three को उधर ले जाता हूं माइनस थ्री, माइनस टू पहले है, minus three minus two minus five, that sir सारा कुछ पेपर में करके आ गया, पता नहीं फेल क्यों हो गया। अरे भाई फेल तो होएगा ही ना, फोर इंटू माइनस वन करना है, वो माइनस फोर है, माइनस फोर उधर जाके प्लस का फोर होगा, फोर माइनस टू टू आएगा भाई। तो यहां से ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आ गई, टू आ गई। क्लियर हो रहा है? कोशिश कर रहा हूं कि एक ही एग्जांपल से सबको समझा दूं, पता नहीं क्यों ये बात बेइज्जती सी लग रही है, और किसी को भी लग गया क्या भाई? एन आई N S three twice C L twice, इसका नाम करना है N I N S three twice C L twice, इसका नाम करें। तो ये तो बिल्कुल सिंपल है ना, इस तरफ कुछ है ना उस तरफ कुछ है ना ऊपर कुछ है। अंदर चलते हैं, लिगेंड्स हैं, लिगेंड्स का नाम पहले करना होता है। लिगेंड्स दो हैं तो आईयूपीएसी ने सिंपल रूल बना रखा है, अगर कोई ये बोले कि मेरा नाम पहले मेरा नाम पहले, तो हम क्या करेंगे, वहां पर अल्फाबेटिकल ऑर्डर लगा देंगे कि भाई अल्फाबेटिकल ऑर्डर में देखो जो पहले आ रहा है सो पहले। तो एन एच थ्री को हम लोग क्या बोलेंगे बेटा, N H three is known as amine, है ना, और C L is known as chlorido, है ना। तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में जहां तक मेरा दिमाग काम कर रहा है, ए दो है तो डाई अमाइन, याद रखना डबल एम आएगा इस अमाइन में, इसी में आएगा, बाकी सब में सिंगल आता है। डाई अमाइन, डाई क्लोरिडो, और एन आई को क्या बोलेंगे, आई थिंक एन आई को हम लोग बोल देने वाले हैं निकल, और लास्ट में ऑक्सीडेशन स्टेट निकल को एक्स मान लोगे, एन एच थ्री दो है, एन एच थ्री पे जीरो होता है, सी एल दो है, सी एल पे माइनस वन होता है, इज इक्वल टू में जीरो एक्स, ये माइनस का टू उधर जाके प्लस का टू हो जाएगा, तो ये निकल टू आ गया। गेटिंग माई पॉइंट और नोट बेटा, क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? अच्छा गैप नहीं देना होता है ज्यादा ना, मतलब थोड़ा सा दे सकते हो बट ज्यादा गैप मत दीजिए। <coughs> आगे बढ़ो, चलो यार अब ना थोड़ा पीवाईक्यू स्टार्ट करते हैं, और डोंट वरी मैं एक एक क्वेश्चन को बहुत अच्छे से कराऊंगा, इसी पेज पे सब करेंगे, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लेते हैं, क्योंकि इन दी एंड क्या मैटर करता है, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस मैटर करती है मेरे बबलू, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस मैटर करती है। ये क्वेश्चन आया था C R C O six, कब आया था भाई ये? ट्वेंटी ट्वेंटी फोर्टीन में। जल्दी कमेंट सेक्शन में स्पैम मारो, सही आंसर का स्पैम मार दो जल्दी से। पहले लिगेंड्स का नाम होता है, सिक्स है तो हेक्सा, सी को क्या बोलेंगे? कार्बोनिल, और सी, सी आर को क्रोमियम ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लो। सीआर को क्या मान लोगे? एक्स। सीओ कितने हैं? छह। सीओ पे चार्ज होता है जीरो, इज इक्वल टू में पूरे के ऊपर कोई भी चार्ज नहीं है तो जीरो एक्स इज इक्वल टू कितना बन गया? जीरो, ब्रैकेट में लिख दोगे जीरो। चलो बहुत शानदार, आगे बढ़ो वीर, तुम आगे बढ़ो, धीर तुम आगे बढ़ो। अरे भाई साहब, C R N H three thrice C L three, ये आया हुआ 2013 में। सिंपल ही आते हैं, इतने मुश्किल नहीं आते, मुश्किल तब बनते हैं जब नाम से स्ट्रक्चर करना आ जाए। बता दीजिए, और प्लीज कॉपी पेन लेके नोट जरूर कर लेना, प्लीज प्लीज प्लीज। किया? देखिए दो लिगेंड्स हैं, दो लिगेंड में तो कंपटीशन होगा। एन एच थ्री को क्या बोलते हैं? अमाइन। सीएल को क्या बोलते हैं? क्लोरो। कंपटीशन में अगर अमाइन है ना तो अमाइन जीतेगा हमेशा हमेशा। बाकी देख लो, इसको क्या बोल देंगे? Tri. NH three is known as amine. उसके बाद ट्राई सीएल को क्या बोल देंगे? क्लोरिडो। और सीआर को क्या बोलेंगे भाई? Cr is known as chromium. Oxidation state कितनी होती है क्रोमियम की? क्रोमियम को आप एक्स मान लोगे, एन एच थ्री थ्री है, एन एच थ्री पे चार्ज कितना होता है? जीरो। सी एल थ्री है, सी एल पे चार्ज कितना होता है? Minus one, is equal to पूरे पे चार्ज जीरो, एक्स, ये three zero zero, three minus one minus three, minus three उधर जाके प्लस का थ्री हो जाएगा। <coughs> तो यहाँ पर आप लोग थ्री लिख दोगे। क्लियर है कि नहीं? आगे बढ़े, आगे बढ़े, नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं मेरे बबलू। C R E N three C L three, ऐसा क्वेश्चन अभी तक ट्राई नहीं किया है, ट्राई कर लो, नहीं होगा कोई दिक्कत नहीं है, मैं करवाऊंगा। क्लोरिडो कैसे जब आयन ही नहीं है तो? हाजरा बेटा जी, सी एल का नाम क्या है? आयन नहीं है, सी एल लिगेंड तो है, और वो लिगेंड्स के तो नाम बताए थे मैंने तुम्हें भाई, तभी कह रहा था प्लीज नोट्स बना लो, बना लो भाई। सीएल का नाम क्या है? ये लिगेंड्स की क्लासिफिकेशन है। अगर ये देख लो ना, ये सीएल क्या है भाई? क्लोरिडो तो है। हम्म, ऐसे मत करो भाई, बुरा लगता है।
चलिए करें ट्राई। तो देखो भाई ये थोड़ा अलग है, ये था, है ना, आपको ये दे रखा था। तो बाहर कुछ है बट बाहर जो है वो लास्ट में है, तो लास्ट में है तो उसका नाम लास्ट में करेंगे। पहले स्फेयर पे आओ, स्फेयर में पहले नाम किसका होता है, लिगेंड का होता है। अब लिगेंड तीन है बट ईएन है, ईएन का नाम क्या होता है, इथाइलिन डाइअमाइन, जिसके नाम में ऑलरेडी डाई ट्राई आ जाता है वो कॉम्प्लेक्स लिगेंड्स होते हैं। उनके नंबर को मेंशन कैसे करेंगे बेटा, थ्री को क्या बोलेंगे हम लोग, three is known as tris, और ईएन को क्या बोल देंगे, इथाइलिन डाइअमाइन। ब्रैकेट में लिखना है, इज्जत देनी है भाई को, कॉम्प्लेक्स लिगेंड है ना, बहुत इज्जत के साथ बात करेंगे। ट्रिस इथाइलिन डाइअमाइन, सीआर को क्या बोलेंगे, क्रोमियम। क्रोमियम एक सेंट्रल मेटल एटम है, ब्रैकेट ऑक्सीडेशन स्टेट लिखेंगे। इसके बाद ये सी एल थ्री है, देखो बेटा ब्रैकेट के बाहर जो होता है ना इसे बोलते हैं काउंटर आयन। काउंटर आयन का नंबर मेंशन नहीं करते, काउंटर आयन का नंबर मेंशन नहीं करते। सीएल है, सीएल को क्या बोलते हैं, क्लोरिडो। क्लोरिडो कब बोलते हैं, जब वो लिगेंड होता है, बट वो तो लिगेंड नहीं है, ये तो काउंटर आयन है। और काउंटर आयन में मैंने बोला था ओ काट दो, जो बचेगा उसका नाम है। तो सीएल को क्या बोल देंगे, Cl is known as chloride. क्या बोल देंगे सीएल को, क्लोराइड बोल देंगे। तो ये जो क्लियर हुआ, सीएल को क्लोरिडो क्यों नहीं बोला, क्योंकि वो लिगेंड नहीं है। ट्राई क्यों नहीं लिखा, क्योंकि काउंटर आयंस का नंबर मेंशन नहीं करते हैं। ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लो, सीआर को एक्स मान लोगे, ई एन थ्री है, ई एन पे जीरो चार्ज होता है, सी एल थ्री है, सी एल पे माइनस वन चार्ज होता है, इज इक्वल टू में इस पूरे के ऊपर कोई भी चार्ज दे नहीं रखा, इज इक्वल टू में zero, x three zero zero, three minus one minus three उधर जाके प्लस का थ्री हो जाएगा। इस तरह से इसका नाम होगा। क्लियर है? आई थिंक तो क्लियर होगा सबको। आगे मूव करते हैं, नेक्स्ट थोड़ा और अच्छा एग्जांपल कर, एग्जांपल सारे ही अच्छे हैं यार, ऐसा कुछ है नहीं कि बिना अच्छे वाला एग्जांपल अपन करेंगे, सारे बढ़िया बढ़िया एग्जांपल ही निपटाएँगे। बहुत शानदार, बहुत शानदार। देखिए ये भी देख लो, ऐसा भी नहीं किया अभी। K three F E C N six, अब सीधा हम लोग स्फेयर पे नहीं जा सकते क्योंकि स्फेयर से पहले कुछ दे रखा है, और अगर स्फेयर से पहले कुछ दे रखा हो तो हम उसका नाम करते हैं। अच्छा, ये के जो है कि मेटल होती है, इसे मेटल एटम बोलते हैं बेटा। क्या बोलते हैं इसे? मेटल एटम। क्या होगा? थ्री है, नंबर मेंशन नहीं करते हैं मेटल एटम का, काउंटर आयन का पोटेशियम, इसका नाम हो गया। अंदर चलेंगे, अंदर क्या होगा? पहले लिगेंड्स का नाम, कितने लिगेंड्स है? छह, तो हेक्सा। सीएन को क्या बोल देंगे? साइनिडो। और एफई का नाम क्या होगा? एफई का नाम आयरन होगा, फेरेट होगा? बताओ कमेंट सेक्शन में, आयरन होगा, फेरेट होगा? सर लिगेंड कॉम्प्लेक्स है कैसे पता चलेगा? बेटा कई बार बताया तो कैसे पता लगेगा भाई कोई लिगेंड कॉम्प्लेक्स है? अगर किसी के नाम में डाई ट्राई टेट्रा आ जाता है, जैसे इथाइलिन डाइमाइन के नाम में डाई आ जाता है, अब और किसी के नाम में तो नहीं आता ना। जैसे यहां पर था कार्बोनिल है, कार्बोनिल है नाम तो उसका, जैसे यहां पर है क्लोरिडो है, नाम क्लोरिडो है, अमाइन है, अमाइन है, उसके तो नाम में ही डाई आ रहा है तो वो कॉम्प्लेक्स है। चलिए बेटा जी इसका नाम क्या होगा? साइनिडो फेरेट। फेरेट क्यों हुआ सर? आपने तो बोला था जब नेगेटिव चार्ज आएगा तब फेरेट होगा। मैंने ये बोला था अनायनिक हो या फिर मेटल एटम प्रेजेंट हो, तो मेटल एटम प्रेजेंट है, लेफ्ट साइड में मेटल एटम प्रेजेंट है। अगर आप इस के को निकाल लोगे, के पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, इस पे नेगेटिव ही आएगा, ये अनायनिक कॉम्प्लेक्स ही बनेगा, ठीक है ना। फेरेट ऑक्सीडेशन स्टेट, तो एफ की ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लो, एफ को क्या मान लोगे? एक्स सी एन कितने हैं? छह, सी एन पे चार्ज कितना होता है? माइनस वन, पोटेशियम कितने हैं? थ्री, पोटेशियम पे चार्ज कितना होता है? प्लस वन, इज इक्वल टू में पूरे पे चार्ज, कोई चार्ज नहीं है तो zero, plus three minus six, plus three minus six कितना होता है बेटा? माइनस थ्री, उधर जाके कितना हो जाएगा? Plus three, x is equal to three, तो फेरेट यहां पर क्या आएगा? थ्री आ जाएगा। फेरेट यहां पर क्या आ जाएगा बेटा जी? थ्री आ जाएगा। क्लियर है ना? अच्छा साइनो, अच्छा बहुत सारे बच्चे सर साइनिडो लिखे, साइनो लिखे, कोई दिक्कत नहीं है भाई, साइनो लिख दो, साइनिडो लिख दो, हेक्सा साइनो लिख दो, दंगे मत कीजिए इस बात पे, छोटी सी बात है, दंगे मत कीजिए पीयूसी प्लीज। आगे मूव करें, नेक्स्ट बात करें, बहुत ही भयंकर एग्जांपल ये रहा तुम्हारी स्क्रीन पे, 2016 में आया था, 2016 में आया था ना, 2015 में आया था सॉरी। अच्छा हर साल आता है नोमेनक्लेचर से रिलेटेड क्वेश्चन, हर साल आता है, ऐसा नहीं है कि इस साल नहीं आएगा, हर साल आता है, हर साल आएगा। चलो भाई क्वेश्चन देखो, बहुत बढ़िया सुंदर सुशील एग्जांपल है। C R N S three twice C L twice E N C L, 2015 में आया हुआ क्वेश्चन है। कमेंट सेक्शन में जल्दी से इसका नाम ट्राई कर दीजिए, नहीं होगा तो मैं करवा दूंगा।
देखिए अब ये आपके पास स्फीयर है, स्फीयर में तो पहले लिगेंड का नाम होगा, लेफ्ट साइड में कुछ नहीं, राइट साइड में है, तो राइट साइड में मतलब बाद में, बाद वाले का नाम सबसे बाद में होगा। अब कई सारे लिगेंड्स हैं, एक लिगेंड को क्या बोलते हैं बेटा जी हम लोग? अमाइन। एक को क्या बोलते हैं? क्लोरिडो। एन को क्या बोलते हैं? इथाइलिन डाइअमाइन। तो कर दीजिए अब नाम। अल्फाबेटिकल ऑर्डर में किसका नाम सबसे पहले आएगा बताओ? कॉमन सेंस है भाई, इसमें अमाइन का नाम सबसे पहले आएगा। वैसे मैं आपको बोल चुका हूं <coughs> किसका नाम पहले आएगा। तो एन एच थ्री दो है, दो एन एच थ्री को क्या बोलेंगे बेटा? डाई अमाइन, डाई। अच्छा बुरा ना मानो एक बात बोल दूं, अगर बुरा ना मानो, अपनी प्रेज नहीं कर रहा हूं, जस्ट एक फैक्ट बता रहा हूं। मैं भी स्क्रीन पे सब कुछ लिखा लेके आ सकता हूं, पढ़ के जा सकता हूं कि लो ये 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 है, बट एक एक चीज तुम्हें लिख के इसलिए पढ़ा रहा हूं सो that कि तुम्हें बिल्कुल भी ये फील ना आए कि भारत सर हमसे कम मेहनत कर रहे हैं। अगर हम लिख रहे हैं तो सर भी लिख रहे हैं, हम जाग रहे हैं तो सर भी जाग रहे हैं। इवन सर स्टैंडिंग पोजीशन में है, ओवरवेट होने के बावजूद। तुम्हें कई बार सांसों की आवाज आती होगी कि हाँ, मैं बस ये कह रहा हूं कि रिजल्ट आएगा दोनों साइड के एफर्ट से। इवन आप लोगों के एफर्ट ज्यादा होने चाहिए। बीच में एक आधे स्पैमर होते हैं, I know वो कहां से आते हैं, समझ में नहीं आ रहा, समझ में नहीं आ रहा, कुछ दूसरा बात नहीं कि सर ये चीज समझा दो, समझ में नहीं आ रहा कुछ समझ, एक एक चीज बहुत बढ़िया तरीके से समझाई जा रही है। एंड रिपीट करो, मेहनत दोनों साइड से होगी तभी रिजल्ट आएगा। चलो come to the point. Diamine, dichlorido, EN को क्या बोलेंगे? अब ईएन का कोई नंबर नहीं दे रखा तो आपको बिस्ट्रेस लगाने की जरूरत नहीं, आप सीधा लिखो इसका नाम <coughs> इथाइलिन डाइअमाइन।
इथाइलिन डायमाइन। अब आओ सीआर पे, सीआर का नाम क्या होगा? क्रोमियम होगा, क्रोमेट होगा, सिंपल बता रहा हूं। या तो इधर नेगेटिव चार्ज हो तब नाम चेंज होता है, या इधर मेटल एटम हो तब नाम चेंज होता है, अदरवाइज नाम चेंज नहीं होता मैट सेंट्रल मेटल एटम का। कब नाम चेंज होता है? या तो नेगेटिव चार्ज हो या फिर लेफ्ट साइड में क्या हो, मेटल एटम हो। अब दे ही नहीं रखा तो नाम चेंज नहीं होगा। तो सीआर का नाम क्या होगा? क्रोमियम। सेंट्रल मेटल एटम है तो उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी पड़ेगी। लास्ट में आपको दे रखा है क्लोराइड। अब इसका नाम क्लोराइड होगा कि क्लोरिडो होगा? देखो बेटा, इसका नाम मैंने क्लोरिडो कर दिया जब ये लिगेंड था। इस स्फीयर के बाहर जो है, इस स्फीयर के बाहर जो है वो काउंटर आयन है। काउंटर आयन का नाम लिगेंड्स की तरह नहीं होता, अलग तरीके से होता है। इसका ओ काट दो तो इसे क्या बोल लेंगे? इसे बोल लेंगे क्लोराइड। अब इस सीआर की ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लो। सीआर को क्या मान लोगे? एक्स एन एच थ्री कितने हैं? दो, एन एच थ्री पे चार्ज होता है जीरो, सीएल दो है, सीएल पे चार्ज कितना होता है? माइनस वन, ई एन एक है, ई एन पे चार्ज कितना होता है? जीरो, जीरो ही होता है ना भाई। हम्म, उसके बाद बाहर सीएल है, सीएल पे चार्ज कितना होता है? माइनस वन इज इक्वल टू में पूरे पे, पूरे पे कोई भी चार्ज नहीं दे रखा तो जीरो है। एक्स ये minus two minus one minus three minus three उधर जाके क्या हो जाएगा? प्लस थ्री हो जाएगा। हम्म, प्लस थ्री। तो यहां पर ब्रैकेट में क्या लिख दोगे? थ्री लिख दोगे। आगे बढ़े सर, बीस आएगा निक में बेटा, निक में बीस तब आ सकता था अगर ये ई एन कितने होते भाई? ई एन दो होते। ट्रिस तब आ सकता था और अगर ई एन चार तीन होते। टेट्रा किस तब आ सकता था अगर ई एन चार होते। बट यहां पर तो इनका नंबर दे नहीं रखा, तो इनका सिंपल नाम ई एन का नाम क्या आएगा? एक ई एन को इथाइलिन डायमाइन ही बोलते हैं। क्लियर है ब्रो? बिरादर बात क्लियर होती कि नहीं होती? क्लियर होनी चाहिए, बहुत जरूरी है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट, नेक्स्ट है भाई हमारे पास एक दो एग्जांपल और करते हैं फिर खत्म करते हैं, आगे बढ़ते हैं। आइसोमेरिज्म वाला टॉपिक है, कोशिश करेंगे बारह साढ़े बारह बजे तक, हद से हद एक बजे तक क्लास खत्म कर दूं। और सर ड्रा क्यों रहे हो? <laughs> पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा बहुत अच्छे से, टेंशन मत लो। नेक्स्ट है बेटा हमारे पास C O O X three three negative. बताइए भाई, सी ओ ओ एक्स थ्राइस है, थ्री नेगेटिव है, बताइए इसका नाम क्या होगा? कमेंट सेक्शन में बता दीजिए।
जो सर जो हो जाए इसको कंप्लीट कराना, ठीक है भाई, जो हो जाए इसको कंप्लीट करेंगे। अच्छा OX को क्या बोलते हैं? ऑक्सालेटो बोलते हैं। क्या ये एक, क्या ये एक कॉम्प्लेक्स लिगेंड है? बताओ। कॉम्प्लेक्स लिगेंड्स वो होते हैं जिनके नाम में डाई ट्राई हो, इसके नाम में कोई डाई ट्राई नहीं है, इसका नाम ऑक्सालेटो है। तो इसके लिए सिंपली थ्री को क्या बोलेंगे? थ्री को बोलेंगे ट्राई, OX को बोलेंगे ऑक्सालेटो, सीओ को क्या बोलेंगे? सीओ को कोबाल्ट बोलेंगे कि कोबाल्टेट बोलेंगे? सिंस ऊपर नेगेटिव चार्ज दे रखा है तो सीओ को बोलेंगे बेटा जी हम लोग कोबाल्टेट। क्या बोलेंगे भाई? कोबाल्टेट। और लास्ट में क्या लगेगा ब्रदर्स? लास्ट में आयन लगेगा। आयन क्यों लगेगा? कोज ऊपर नेगेटिव चार्ज दे रखा है। सीओ की ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लो, सीओ को एक्स मानोगे, OX थ्री है, OX पे माइनस टू चार्ज होता है, OX पे माइनस टू चार्ज होता है, और इज इक्वल टू में minus three, three into minus two minus six is equal to minus three x, minus का सिक्स उधर जाएगा, प्लस का six, six minus three, x is equal to three, तो यहां पर थ्री लिख दोगे। बाकी देखो बेटा प्रैक्टिस है, प्रैक्टिस है, करने को मैं सुबह तक एग्जाम्पल करवाता करवाता रह सकता हूं, जितने मर्जी एग्जाम्पल हो जाए। इन द एंड आप लोगों की प्रैक्टिस मैटर करेगी कि हाँ आप लोगों ने प्रैक्टिस की कितनी है। एक लास्ट एग्जाम्पल करते हैं, फिर इस क्लास को आगे बढ़ाएंगे हम लोग, है ना। C O N S three twice N O two twice two positive. इसका नाम कमेंट सेक्शन में ट्राई कर दीजिए। चलिए आगे बढ़े, नेक्स्ट बात करें तो देखिए इसको क्या बोलते हैं? N S three is known as amine, N O two is known as nitrito N बोलते हैं इसको, ठीक है ना। क्या बोलेंगे? Di amine di nitrito N. और सीओ को क्या बोलेंगे? सीओ को क्या बोलेंगे? कोबाल्ट बोलेंगे, कोबाल्टेट बोलेंगे? बोलो सीओ को क्या बोलेंगे? कोबाल्ट की कोबाल्टेट? जल्दी से बता दीजिए बेटा, सीओ का नाम क्या होगा? कोबाल्ट की कोबाल्टेट?
सीओ का नाम क्या होने वाला है भाई? सीओ का नाम कोबाल्ट होगा, ना कि कोबाल्टेट। सर कोबाल्टेट क्यों नहीं होगा? बेटा जी नाम चेंज तब होता है या तो ऊपर नेगेटिव चार्ज हो या इधर मेटल एटम दे रखा हो, ऐसा कुछ दे नहीं रखा। तो di amine, di nitrito N cobalt oxidation state, और लास्ट में क्या लिख देंगे? आयन लिख देंगे, कुछ ऊपर चार्ज। सीओ को क्या मान लोगे? एक्स एन एच थ्री दो है, एन एच थ्री पे चार्ज जीरो होता है, एन ओ टू दो है, एन ओ टू पे चार्ज माइनस वन होता है, इज इक्वल टू में plus two, X is equal to ये टू जीरो जीरो टू, ये two into minus one minus two, minus two उधर जाके प्लस का two, two plus two that is four. अच्छा ये ऑक्सीडेशन स्टेट रोमन में लिखनी है। ऑक्सीडेशन स्टेट आप लोगों ने किस में लिखनी है बेटा जी? रोमन में लिखनी है। क्लियर है? आगे मूव करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं आइसोमर्स। आइसोमर्स 100% श्योर है, इससे क्वेश्चन बनता है। क्वेश्चन बहुत इजी बनता है, क्वेश्चन बनता है बट बहुत इजी बनता है। देखेंगे, पहले बात करते हैं आइसोमर्स किसे कहते हैं। Those coordination compounds which have, which have same molecular formula, same molecular formula but different, different bonding arrangement, bonding arrangement और spatial arrangement, spatial arrangement of ligands are called isomers and this process is known as isomerism. Isomer हमारे पास दो तरह के होते हैं बेटा, कौन कौन से? प्रथम structural isomers, structural isomers and दूसरे Stereo isomers, structural isomers and stereo isomer. Structural isomer में क्या होता है, डिफरेंट बॉन्डिंग अरेंजमेंट होगी लिगेंड्स की। बॉन्डिंग अरेंजमेंट मतलब जो लिगेंड्स होंगे वो अलग-अलग तरीके से बॉन्ड बना रहे होंगे, ठीक है। और इसमें क्या होगा बेटा, स्टीरियो आइसोमर्स में डिफरेंट, डिफरेंट स्पेशियल अरेंजमेंट होगी लिगेंड्स की, different spatial arrangement of ligands. Structural isomer के टाइप कौन-कौन से होते हैं भाई? सबसे पहले हाइड्रेट आइसोमर्स, दूसरा लिंकेज आइसोमर्स। पेपर में क्वेश्चन पता क्या आता है जनरली, पेपर में आता है कि आप बताओ यहां पर हाइड्रेट आइस कौन सा आइसोमर है, ठीक है। बाकी डोंट वरी, पीवाईक्यू करेंगे, बहुत बढ़िया तरीके से करेंगे यार। लिंकेज आइसोमर्स, उसके बाद, अ, लिंकेज के बाद क्या आता है, आयनाइजेशन आइसोमर्स, आयनाइजेशन आइसोमर्स, और नेक्स्ट आता है कोऑर्डिनेशन आइसोमर्स, कोऑर्डिनेशन आइसोमर्स। और अगर मैं इधर बात करूं, इधर दो तरह के आइसोमर निकल के आते हैं। पहला ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स, ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स, और दूसरा optical isomers, geometrical isomers and optical isomers. तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं किसकी भाई, बिल्कुल सिंपल सिंपल डेफिनेशन लिखूंगा। देखो बेटा, डेफिनेशन जनरली नहीं आती है, बट ऐसा कुछ मतलब सीबीएसई का पेपर मैंने भी नहीं बनाया है, आ भी सकती है, जनरली नहीं आती है बट चांसेस है आ भी सकती है, और आपको समझने में तभी आसानी होगी अगर आपको डेफिनेशन क्लियर है। तो डेफिनेशन हम लोग लिख लेंगे, है ना। तो सबसे पहली बात किसकी बात करेंगे हम लोग, hydrate isomers, hydrate isomers. Hydrate isomer का दूसरा नाम होता है सोलवेट आइसोमर्स, सोलवेट आइसोमर्स। क्या होते हैं हाइड्रेट आइसोमर या फिर solvate isomers? Those isomers, those isomers which have different number, different number of water molecule, different number of water molecule inside and outside the coordination sphere, coordination sphere, जहां पर वाटर के जो मॉलिक्यूल होंगे ना वो डिफरेंट होंगे अंदर और बाहर। अच्छा, अगर आपसे कोई पूछे कि आइसोमर में सेम क्या होता है, याद रखिए आइसोमर्स में सेम क्या होता है भैया, फॉर्मूला। किसी भी आइसोमर की एक चीज अगर मैं पूछ-, पूछूं कि क्या सेम है तो उनका फॉर्मूला हमेशा सेम होता है। बात क्लियर होती है कि नहीं? देखिए एग्जाम्पल दे रहा हूं, जैसे कि F E C L six three H two O, three H two O, बाहर कितने एच टू ओ हैं? तीन, अंदर कितने एच टू ओ हैं? जीरो। अगले केस में क्या कर देते हैं, F E C L five, एक एच टू ओ को अंदर ले आओ, जब एक एच टू ओ को अंदर लेके आए हो तो एक सी एल को बाहर लेके जाना पड़ेगा, C L dot two H two. अगले केस में आओ, एक एच टू ओ है, सी एल रख दो अंदर फोर, एच टू ओ कर दो अंदर दो, बाहर पहले तीन एच टू ओ थे, दो अंदर जा चुके हैं, तो सी एल कितने बाहर आएंगे, अंदर मैक्सिमम जगह छह की ही होती है, तो दो सी एल को बाहर जाना पड़ेगा, और यहां पर कितने एच टू बाहर बच गए, एक एच टू बाहर बच गया। अगले केस में क्या कर सकते हैं, F E C L three H two O thrice और सी एल थ्राइस। अब इन सारे एग्जाम्पल को देखो, क्या इनका फॉर्मूला सेम है? क्या सब में एक एफ ई है? क्या सब में छह सी एल है? क्या सब में तीन एच टू ओ है? आई थिंक है। अब बाहर आओ, बाहर कितने एच टू ओ हैं? इनसाइड आउटसाइड की बात करते हैं, इनसाइड आउटसाइड एच टू ओ की बात करनी है। इनसाइड कितने एच टू ओ हैं? जीरो, आउटसाइड कितने हैं? थ्री। फिर इनसाइड कितने हैं? वन, आउटसाइड कितने हैं? टू। फिर इनसाइड कितने हैं? टू, आउटसाइड कितने हैं? वन। फिर इनसाइड कितने हैं? थ्री, आउटसाइड कितने हैं? जीरो। यही कह रहा है those isomers which have different number of water molecule. आप वाटर मॉलिक्यूल को देख लेना, अगर वाटर मॉलिक्यूल है ना तो वहां पर हाइड्रेट आइसोमर देखने को मिलेगा, ठीक है ना। वहां पर आप वाटर मॉलिक्यूल को कम ज्यादा कर सकते हो, इधर उधर कर सकते हो वाटर मॉलिक्यूल को। क्लियर है बेटा? आगे बढ़े, समझ आ रही है बात की नहीं आ रही है?
सर कोई ट्रिक है नोमेनक्लेचर को लर्न करने की? भाई एक काम करूंगा, क्योंकि नोमेनक्लेचर से क्वेश्चन पक्का आएगा, एक ना 20-30 मिनट की बहुत शानदार वीडियो बना दूंगा। ये काम कर सकता हूं भाई तेरे लिए कि ना एक शानदार वीडियो मैं बना दूंगा, ठीक है ना, बहुत जल्द बना दूंगा भाई। सर प्लीज ए, एक बार रिपीट इक्वेशन। बेटा थ्री एच टू अंदर छह सी एल, एक एच टू को अंदर ले गए, सी एल बाहर आ जाएगा, फिर दो एच टू को अंदर ले गए, दो सी एल बाहर आ जाएंगे, फिर तीनों एच टू को अंदर ले गए, तीन सी एल। जितने एच टू अंदर लेके जा रहे हो तो उतने ही अंदर के बंदे बाहर भी भेजने पड़ेंगे। एक एच टू अंदर है तो एक सी एल बाहर, दो एच टू अंदर है दो सी एल बाहर, तीन एच टू अंदर है तीन सी एल बाहर आ जाएंगे बेटा। क्लियर है? अरे क्लियर है कि नहीं? बोलते क्यों नहीं मेरे भाई? बबलू बोल दिया करो, एक तो बोलते नहीं है ना, वो सबसे गलत बात लगती है। कैसे बोले? फोन करें आपको, उठा लोगे? ओ हो हो, एक ब्रेक दे दो। अच्छा मैं आपको एक बात बताता हूं कि मैं ब्रेक देता कब हूं। जब तुम्हारी मैम क्लास में चाय लेके आती है ना, ब्रेक में तब दिया करता हूं। या तो तुम्हारी मैम आज सो गए हैं, वो भूल गए कि मोटे को चाय दे के आनी है, या फिर चाय बन रही होगी। जब चाय आएगी उसके 4-5 मिनट बाद ब्रेक मिलेगा। और मैं चाहता हूं कि आइसोमेरिज्म हो जाए, क्योंकि थ्योरीज में ना मस्त मजा आएगा, मस्त। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, जय विनोद सर की बोल के। नेक्स्ट है आयोनाइजेशन आइसोमर्स। आयोनाइजेशन आइसोमर्स किसे कहते हैं भाई आयोनाइजेशन आइसोमर्स? हम लोग सिंपल सी डेफिनेशन क्या होगी? विच गिव आयोनाइजेशन आइसोमर में क्या होगा? Which give different ions, which give different ions. क्यों देंगे different ions? Due to the exchange, exchange of anionic ligand, anionic ligand and counter ion, counter ion समझाता हूं, मस्त समझ में आएगा। जैसे कि हमारे पास है C R N H three five B R S O four. मैंने इसको पानी में डाला, सो, सो, छोड़ सोच के देखा कि भाई ये किसमें टूटेगा। शायद आपको पता है कि ये जो एस ओ फोर है बाहर निकलेगा, एस ओ फोर क्या हो जाएगा बेटा, एस ओ फोर टू नेगेटिव और ये C R N H three five B R. तो ये अच्छा इस पे टू नेगेटिव है तो इस पे टू पॉजिटिव चार्ज आएगा। ये कौन सा आयन मिल रहा है हमें बाहर, सल्फेट आयन मिल रहा है। अब एक्सचेंज कर दो, ये क्या हो जाएगा, C R N H three five S O four B R. Formula तो आई थिंक दोनों का सेम है, एक एक सी आर है, पांच पांच एन एच थ्री फाइव है, एक एक बी आर है, एस ओ फोर है, फॉर्मूला सेम होना चाहिए। बाकी जो पंगे लेके दिखा सकते हो लेके दिखाओ। तो बी आर काउंटर आयन है, बाहर की तरफ है, काउंटर आयन है, ब्रेकेबल है, आयनाइजेबल है, तो बी आर में टूटेगा, B R negative, C R N H three five S O four one positive. भैया आयनाइजेशन आइसोमर्स किसे कहते हैं, विच गिव डिफरेंट आयन। क्यों? Due to the exchange of anionic ligand and counter ion. Exchange हो गया ना काउंटर आयन का और अनायनिक लिगेंड का, तो अलग अलग तरह के आयंस मिलने लगे, और जब अलग अलग तरह के आयंस मिलने लगे, अरे भाई चलो भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास linkage isomers, linkage isomers, linkage isomers आपको कहां देखने को मिलेगा? This type of isomerism arise due to the presence of, due to the presence of ambidentate ligand. याद रखिए अगर कहीं पर भी एम्बिडेंटेट लिगेंड है, अगर कहीं पर भी एम्बिडेंटेट लिगेंड है तो वहां पर आपको कौन सा आइसोमर देखने को मिलेगा बबलू? वो वहां पर आपको लिंकेज आइसोमर्स देखने को मिलने वाला है। Example sir, for example CO N S three five N O two C O N S three five O N O. NO2 एक एम्बिडेंटेड लिगेंड है कि नहीं? एम्बिडेंटेड लिगेंड के तीन एग्जांपल कराए हैं, उन तीन को ही अच्छे से याद कर लेना। तो देखो अगर सीओ के साथ लिंकिंग की बात आ जाएगी, बाहर काउंटर आयन भी लिख सकते हो। अगर एम्बिडेंटेड लिगेंड है ना तो श्योर है कि कौन सा आइसोमर देखने को मिलेगा, लिंकेज आइसोमर देखने को मिलेगा। सीओ के साथ लिंकिंग किस तरफ से होगी, NO2 की, एन की तरफ से। यहां पर सीओ के साथ लिंकिंग किस तरफ से होगी, NO2 की, ओ की तरफ से। अगर लिंकिंग डिफरेंट हो जाती है तो हमें कौन सा आइसोमर देखने को मिलेगा भाई, हमें कौन सा आइसोमर देखने को मिलेगा, लिंकेज आइसोमर देखने को मिलेगा। नेक्स्ट होता है भाई हमारे पास कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म। Coordination isomerism. अब ये कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म क्या होता है बता दीजिए। This type of isomerism arise due to the exchange of ligands between cationic and anionic complexes of two different metal ions या two different central metal atom। बेटा जी अगर कभी भी आपको इस तरह से मिल जाए, कभी भी दो स्फीयर मिल जाए ना, तो याद रखना वहां पर आपको कौन सा आइसोमर देखने को मिलेगा, कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म देखने को मिलेगा। कौन सा आइसोमेरिज्म देखने को मिलेगा, कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म। क्या हो गया, जैसे C R N S three six C O C L six. अच्छा, जो लिगेंड हो गए, एक के पास न्यूट्रल लिगेंड होगा, एक के पास अनायनिक लिगेंड होगा, एक के पास न्यूट्रल लिगेंड होगा, एक के पास अनायनिक लिगेंड होगा, और उनका एक्सचेंज कर देना है। एक्सचेंज कर दो, क्या कर दो भाई, C R C L six और यहां पर C O N S three six, इस तरह से। क्लियर है, हो जाएगा। अगर आपके पास देखो, हमने दो तीन तरह के आइसोमर किए हैं। सबसे पहला था hydrate, different number of water molecule inside and outside, ionization which give different ions. Different ions क्यों देंगे? क्योंकि काउंटर आयन और लिगेंड्स के बीच में, अनायनिक लिगेंड्स के बीच में एक्सचेंज हो जाएगा। लिंकेज, लिंकेज हमेशा तब आएगा अगर एम्बिडेंटेड लिगेंड हो, और कोऑर्डिनेशन कब आएगा? <coughs> जब आपके पास दो, अ, ब्रैकेट हो, दो कोऑर्डिनेशन स्फीयर हो, उस केस में। चलिए आगे मूव करते हैं भाई, नेक्स्ट बात करते हैं। करें कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाते हैं सो दैट कि कंसेप्ट थोड़ा क्लियर हो, है ना। आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में बताना है कि हाँ सर यहां पर यह आइसोमर आपको देखने को मिलेगा। ओके, ये क्वेश्चन 2018 में आया, 2014 में भी आया। कमेंट सेक्शन में स्पैम होने चाहिए। C O N S three five C L S O four, बता दीजिए यहां पर कौन सा आइसोमर देखने को मिलेगा। देखिए हाइड्रेट नहीं हो सकता क्योंकि वाटर नहीं है, लिंकेज नहीं हो सकता क्योंकि एम्बिडेंटेड लिगेंड नहीं है, <coughs> और कौन सा नहीं हो सकता, कोऑर्डिनेशन नहीं हो सकता क्योंकि दो कोऑर्डिनेशन स्फीयर नहीं है, तो फिर होगा कौन सा भाई? एसओ फोर सी एल के बीच में एक्सचेंज हो सकता है, और जब एक्सचेंज हो सकता है तो यहां पर कौन सा आइसोमर देखने को मिलेगा भाई? आयोनाइजेशन आइसोमर। अगला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आया हुआ है दो हजार ट्वेंटी फोर्टीन में, 2017 में। क्वेश्चन है C O N S three six C R C N six, बताइए बेटा यहां पर कौन सा आइसोमर देखने को मिलेगा?
बताइए, यहां पर दो कोऑर्डिनेशन स्फीयर है, तो यहां पर आपको कौन सा आइसोमर देखने को मिलेगा भाई? यहां पर आपको कोऑर्डिनेशन आइसोमर देखने को मिलने वाला है। अगली बात, ये क्वेश्चन आया हुआ है दो, 2017 में। क्वेश्चन कुछ ऐसे है, C O N S three five S C N two positive. बताइए बेटा यहां पर कौन सा आइसोमर देखने को मिलेगा? हाइड्रेट नहीं हो सकता क्योंकि पानी नहीं है, कोऑर्डिनेशन नहीं हो सकता क्योंकि दो कोऑर्डिनेशन स्फीयर नहीं है, लिंकेज आयनाइजेशन नहीं हो सकता क्योंकि दो आयंस नहीं है, काउंटर आयन का एक्सचेंज होना चाहिए था। यहां पर एक एम्बिडेंटेड लिगेंड है एस सी एन, तो यहां पर आपको कौन सा आइसोमर देखने को मिलेगा? लिंकेज आइसोमर देखने को मिलने वाला है। आगे बता दो भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन पेशे खिदमत है। ये क्वेश्चन आया हुआ है 2014 में। बोलो, C O N S three five N O two और उस पर चार्ज है टू पॉजिटिव। बता दीजिए यहां पर कौन सा आइसोमर होगा भाई? कॉमन सेंस है बेटा, आपको दिख रहा है एनओ टू है, एक एम्बिडेंटेड लिगेंड है, तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा लिंकेज आइसोमर। क्या आपको कंसेप्ट क्रिस्टल क्लियर हुआ कि अगर यहां से कोई भी क्वेश्चन बना दिया तो तुम क्या बेइज्जती, मतलब बेइज्जती तो करवानी नहीं है, करके आ जाओगे कि नहीं? बोलो, करके आ जाओगे कि नहीं भाई? बोलेंगे नहीं। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट अभी हमारे पास स्टीरियो आइसोमर्स। स्टीरियो आइसोमर्स क्या होते हैं? जिसमें क्या हो, डिफरेंट लिंकिंग हो, जिसमें क्या हो बेटा जी, डिफरेंट लिंकिंग हो। डिफरेंट लिंकिंग नहीं होगी, डिफरेंट स्पेशल अरेंजमेंट होगी। नेक्स्ट हमारे पास स्टीरियो आइसोमर्स, या फिर इसका दूसरा नाम होगा स्पेस आइसोमर्स। किसे कहते हैं स्टीरियो आइसोमर्स या फिर स्पेस आइसोमर्स भाई? Those isomers which have same molecular formula but different, different spatial, spatial arrangement, different spatial arrangement of ligands with central metal atom. Space में जो अरेंजमेंट होगी ना, इधर उधर घूमते फिरते, वो डिफरेंट होगी। तो यहां पर सबसे पहले हमें क्या मिलेगा देखने को, हम्म, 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 हम्म। Geometrical isomer, geometrical isomers, geometrical isomers को हम लोग क्या बोलते हैं, सिस ट्रांस आइसोमर्स भी बोलते हैं। सिस ट्रांस, सिस किसे कहेंगे, same ligands on same side, same side या कह लीजिए और एडजेसेंट पोजीशन। जो सेम लिगेंड्स होंगे वो सेम साइड होंगे या एडजेसेंट पोजीशन पे होंगे। यहां पर सेम लिगेंड्स जो होंगे ऑन अपोजिट साइड और कह लीजिए अपोजिट पोजीशन, अपोजिट साइड या फिर अपोजिट पोजीशन। एग्जांपल देता हूं, जैसे कि हमारे पास है P T N S three twice C L twice. खुद से भी कर सकते हो बेटा, पहले तो कोऑर्डिनेशन नंबर 4 है ना, तो ब्रैकेट बना लो, कुछ इस तरह का ब्रैकेट बन जाएगा, या टेढ़ा बना लो, थोड़ा अच्छा लगता है। ये पी टी है, ठीक है, N S three, N S three, C L, C L. अरे भाई मच्छर बहुत हो गए बेटा जी। जो सेम लिगेंड्स हैं वो सेम साइड है, और अगर सेम लिगेंड सेम साइड में हो तो उसे क्या बोलते हैं, सिस। और अगर ऐसा हो जाए पी टी C L C L N S three N S three, जो सेम लिगेंड है वो कहाँ है, अपोजिट पोजीशन पे है, और अगर अपोजिट पोजीशन पे तो उसे क्या बोल देते हैं ब्रो, उसे बोल देते हैं ट्रांस। क्या बोल देते हैं, ट्रांस बोल देते हैं। भाई पूछता हूं चाय आएगी कि नहीं आएगी, या भूल गया मुझे। चलो इस तरह से हो जाएगा बेटा, सिस ट्रांस वाला अगर कंसेप्ट आ गया तो। हम्म, अच्छा अगर कभी ऐसा हो जाए M A B X L, अगर कभी ऐसा हो जाए कि एक सेंट्रल मेटल एटम है और उसके साथ चार अलग-अलग तरह के लिगेंड्स हैं, तो आपसे कोई पूछ ले कि यहां पर कितने तरह के आइसोमर पॉसिबल, <coughs> तो याद रखिए ऐसे केस में तीन तरह के आइसोमर पॉसिबल हैं। कितने तरह के आइसोमर पॉसिबल हैं भाई, तीन तरह के आइसोमर पॉसिबल हैं। जैसे व्हाट अ कैच, क्या मैं इस कैच की वजह से इंडियन टीम में जा सकता हूं? वन लाइक वन प्रे। कॉपी करना नहीं आता, कॉपी कैसे करेंगे, ऑप्शन ही नहीं है। हम्म, दोबारा बनाना पड़ेगा। M A B X L, A L को उधर ले गए, एक्स बी, फिर एम ए, दोबारा से घुमा दो, एक्स बी, एक को फिक्स करो, बाकी को घुमाते जाओ, याद रखिए। अच्छा, इसमें सिस ट्रांस नहीं होता। एक बार एनसीईआरटी का क्वेश्चन है और एक बार प्रीवियस ईयर में बहुत पहले पूछा गया था कि भाई अगर चार अलग अलग लिगेंड्स हैं तो कितने आइसोमर बन सकते हैं। याद रखना वहां पर तीन आइसोमर बन सकते हैं, तीन आइसोमर बन सकते हैं। सिस ट्रांस नहीं पूछा जाएगा, नंबर ऑफ आइसोमर्स अगर पूछ लिया जाए कई बार, अगर आपने ऑर्गेनिक में। आगे मूव करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। अगर बेटा जी कभी कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स हो जाए, अगर कभी कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स हो जाए, कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स के लिए चलिए सिक्स के लिए कुछ इस तरह से बनाओगे, एम, ठीक है ना। और सिस ट्रांस जो सबसे ज्यादा बचाएगी ना भाई, कहाँ है, कॉपी पेस्ट तो नहीं है नीचे, है, सीख जाएंगे भाई, सीख जाएंगे, कोई बात नहीं, सीख जाएंगे एक दिन। चलो अब यहां पर जो सिस ट्रांस बताता है ना भाई, वो सिर्फ ये पोजीशन बताती है, ये। अगर सेम लिगेंड्स यहां है तो ये ट्रांस है, अगर सेम लिगेंड्स यहां नहीं है तो वो सिस है, अगर सेम लिगेंड्स वहां है तो वो ट्रांस है, अदरवाइज वो सिस है। सिर्फ ये बात याद रख लीजिए, क्लियर है। <coughs> जैसे M X two L four है तो सेम लिगेंड्स यहां नहीं होने चाहिए, बाकी कहीं भी लगा दो। जैसे X X L L L L, यहां पर तो सेम लिगेंड नहीं है, अगर यहां पर सेम नहीं है तो भैया वो ट्रांस नहीं है, तो क्या कहलाएगा भैया, ये सिस कहलाएगा। तो ट्रांस बनाना हो तो ट्रांस बनाने के लिए क्या कीजिए, बताइए, जो सेम लिगेंड्स हैं, और सेम लिगेंड्स भी वो देखना जो कम नंबर में हो, नंबर में कम हो, मोनोडेंटेट लिगेंड हो, नंबर में कम कौन है, एक्स है, तो एक्स एक्स, बाकी L L L L. Getting my point और नोट बेटा? ये सिस हो गया, ये ट्रांस हो गया। अच्छा वैसे कभी नहीं आएगा, वैसे कभी नहीं आएगा, जो कम संख्या वाले हैं वो आमने सामने अगर होते हैं, M A three B three, इसमें होते हैं फेशियल एंड मेरिडियोनल। फेशियल कब बनता है, जैसे समझना फेशियल खास तरीके से। अच्छा ये इसी तरह से बनाओगे, तीनों सेम लिगेंड ऐसे लगा दो कि एक फेस बन जाए, ए ए ए, क्या एक फेस बन रहा है? बन तो रहा है बेटा, अगर आप इसको देखो तो एक फेस ही है, ठीक है ना। और बी को इधर लगा दो, बी बी बी, ठीक है ना, ये भी एक फेस बन जाएगा। समझ रहे हो ना फेस कैसे बना, ये फेस कैसे बना, समझ रहे हो? हम्म, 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 हम्म। ऑक्टाहेड्रल होता है, ये इस तरह से एक फेस बन जाएगा। हम्म, अगला है, अगर मैं इसको ऐसे बना दूं एम अगर ऐसे फेस ना बना के मैं इस पे लगा दूं, जैसे ए ए ए, शायद अभी तुम्हारी मैम को याद आ गई है कि हाँ कोई बंदा भी है घर में जिसके लिए चाय बनानी थी। अभी तक तो अच्छी बातें नहीं है ये, बच्चों को चिंता हो रही थी सर क्या करोगे आज, अब तक ब्रेक भी नहीं लिया, क्या भूल गए थे क्या कोई है बंदा?
ये दुनिया, ये दुनिया चुगलियां दी, ये दुनिया चुगलियों दी। चलिए आगे बढ़े बबलू, क्लियर होती? आगे बढ़े। सर चाहे जितनी मर्जी देर पढ़ा लो, बट बीच में गाना गाने वाला पाप मत किया करो। अभी कानों से खून आ रहा है, रुको डॉक्टर के पास जाके फिर लगाता हूं आपकी क्लास। क्या बदतमीजियां हैं ये। नेक्स्ट है P T C L two E N two. मेरे बबलू मुझे बस ये बता दो <coughs> कि यहां पर कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है, यहां पर कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है? कोऑर्डिनेशन नंबर 4 है, कोऑर्डिनेशन नंबर 6 है, बताइए। यहां पर Coordination number 6, coordination number 6 कैसे हुआ? कोऑर्डिनेशन नंबर 6 कैसे हुआ बेटा? बताता हूं। Cl एक मोनोडेंटेट लिगेंड है और N एक बाइडेंटेट लिगेंड है। इसमें एक की शक्ति है दो बार, इसमें दो की शक्ति है तो दो बार चार हो जाएगा। अरे अब तो चाय भी आ गई सर, अब तो छोड़ दो। देखो जो कम वाले हैं वो इन पे नहीं लगने चाहिए, जो सबसे कम है ना नंबर में वो इधर नहीं लगने चाहिए, बाकी कहीं भी लगा दो। सी एल इधर, ई एन, ई एन बाइडेंटेट है ना, दो जगह जुड़ेगा, ठीक है। ये क्या बन गया? अगर सेम इधर नहीं लगे हैं तो ये क्या कहलाएगा? इट इज सिस। और इधर ये सी एल, ये सी एल, ये ई एन, ये E N. It is known as what? It is known as trans. ये हमारे पास सिस है, ये हमारे पास क्या है बबलू? ये हमारे पास ट्रांस है। क्या है ये हमारे पास? ट्रांस। नेक्स्ट करते हैं भाई, नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है ऑप्टिकल आइसोमर्स।
नेक्स्ट है भाई ऑप्टिकल आइसोमर्स। ऑप्टिकल आइसोमर्स आप लोगों ने पहले भी सुना हुआ है। ऑप्टिकल आइसोमर्स किसे कहते हैं? Which gives, which gives non superimposable, non superimposable mirror images, जिनकी मिरर इमेज क्या होगी बेटा? नॉन सुपर इम्पोजेबल होगी। तो मतलब नॉन सुपर इम्पोजेबल क्या होता है? जैसे कि आप ओ की मिरर इमेज बना रहे हो तो ओ की मिरर इमेज ओ बन गई, तो एक दूसरे के ऊपर इंपोज हो सकती है, सुपर इम्पोजेबल है, फिट हो सकती है। ऑन दी अदर हैंड अगर मैं आपको बोलूं पी की मिरर इमेज बनाओ तो पी की मिरर इमेज उल्टा पी बनेगा, और जब ये उल्टा पी बन रहा है तो ये नॉन सुपर इम्पोजेबल है, आप इसको इस, इसके ऊपर फिट नहीं कर सकते। हम्म, इसको उल्टा पी नहीं कर सकते, तो ये क्या है? नॉन सुपर इम्पोजेबल है। अब समझने वाली बात यह है कि ये कहां से देखने को मिलेगा। सबसे पहली बात ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स में पढ़ेंगे सिर्फ, और must have, must have at least one bidentate ligand, at must have at least one bidentate ligand, कम से कम एक बाइडेंटेट लिगेंड इनके पास होना ही चाहिए, चाहे कछु भी हो जाए। ठीक है मेरे बबलू, बात समझ में आ रही है? एक तो बोलते नहीं है ना ये, फिर कहते हैं सर गुस्सा हो जाते हैं। अरे भाई बोल तो दो। एग्जाम्पल देता हूं, इसको इधर बना देता हूं। चलो भाई, जैसे कि ये है, हम्म, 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 P T C L two E N two two positive. मुझे बताइए क्या यहां पर ऑप्टिकल आइसोमर पॉसिबल है? ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म की एग्जिस्टेंस के लिए कंपलसरी कंडीशन क्या है? कॉम्प्लेक्स ऑक्टाहेड्रल होना चाहिए नंबर वन, कॉम्प्लेक्स में कम से कम एक बाइडेंटेट लिगेंड होना चाहिए। अच्छा, अगर आप इसका ज्योमेट्रिकल बनाओ, ज्योमेट्रिकल बना सकते हो <coughs> पीटी ठीक है ना, ऐसे देखो C L, C L, E N, E N और टू पॉजिटिव है तो इसके ऊपर टू पॉजिटिव लगा दो। बेटा जी क्या आप इसका ऑप्टिकल आइसोमर बना सकते हो? ये जो आपने ये स्ट्रक्चर बनाया है क्या इसका ऑप्टिकल आइसोमर पॉसिबल है? ये फॉर्म कहलाती है ट्रांस। क्या कहलाती है ये फॉर्म? ट्रांस कहलाती है। अगर मैं इसको मिरर के सामने रख दूँगा, मिरर के सामने रख दूँगा तो आई थिंक, आई थिंक, अरे यार एक तो ना पेस्ट यहीं पे हो जाता है, ये बड़ी गलत बात लगती है भाई, यहाँ पे पेस्ट कर देना। सीखेंगे सीखेंगे। अब इसकी मिरर इमेज यही बन जाएगी ना भाई, इसकी मिरर इमेज यही बन जाएगी, सुपर इम्पोजिबल है, एक दूसरे के ऊपर फिट हो रही है, तो ये तो पॉसिबल नहीं होगा, ट्रांस का नहीं होता, ठीक है ना। अगर मैं इसकी दूसरा स्ट्रक्चर बनाऊँ, अगर मैं इसका दूसरा स्ट्रक्चर बनाऊँ बेटा ध्यान से समझिएगा प्लीज, कहना पर्व का प्लीज। हम्म, यहां पर पीटी, इधर इधर लगा दो भाई, सीएल सीएल ईएन और इधर ईएन, इधर चार्ज आ जाएगा टू पॉजिटिव। मिरर बना दो, मिरर कैसे बना देना, इसको लिख दो कि ये हमारे पास मिरर है, और मिरर में क्या हो जाता है, जो लेफ्ट है वो राइट हो जाता है, जो राइट है वो लेफ्ट हो जाता है। ये इधर आ जाएगा बेटा, ये पीटी, ठीक है ना, कर दो भाई, ये ईएन उधर चला जाएगा, बाकी सीएल, अ, ईएन एक इधर है और सीएल इधर, टू पॉजिटिव। अब ये तो नॉन सुपर इम्पोजिबल है। अगर ये डी है, इसमें किसी को भी आप डी बोल सकते हो, अगर ये डी है तो ऑप्टिकल आइसोमर में ये एल इमेज बनेगी। बात क्लियर है कि नहीं?
चलिए, क्या मतलब वन लाइक फॉर सर की सर ने चाय भी ठंडी कर दी, ये कौन स्पैम कर रहा है भाई? एक फाइव मिनट का ब्रेक ले लेते हैं, ठीक है। हम लोग मिल रहे होंगे, फाइव मिनट का ब्रेक है, हम लोग मिल रहे होंगे अप्रोक्स इलेवन थर्टी फाइव पे या फिर इलेवन थर्टी थ्री पे, ठीक है। मिलते हैं, एक पाँच मिनट का ब्रेक करते हैं बेटा। ऑलमोस्ट डन है, थ्योरीज रह गई हैं, अब थ्योरीज करेंगे, बाकी इस टॉपिक के भी क्वेश्चन प्रैक्टिस करने वाले हैं। एक फाइव मिनट ब्रेक है, फिर कंटिन्यू करते हैं। चलो।
Okay, so welcome back again and let's move forward. और पाँच मिनट के ब्रेक को हमने कोशिश की है सात मिनट का कर लें, है ना, क्योंकि लगातार दो ढाई घंटे पढ़ा दिया था आई थिंक। हाँ, अप्रोक्स उतना ही था। तो अभी फाइनल वन आवर है, कोशिश करेंगे जल्दी जल्दी बहुत बढ़िया तरीके से सारी चीज़ें आपको समझ में आए। हम्म, एक दो क्वेश्चन देख लेते हैं जो, अ, इन क्वेश्चन, अ, आपके बने हुए हैं। सर आप ये बता दो कि न्यूमेरिकल कितने नंबर के आएंगे पेपर में। बेटा जी, अ, आप एक्सपेक्ट कर सकते हो नौ से पंद्रह के बीच में, बारह पंद्रह, नौ से पंद्रह के बीच में, मिनिमम नाइन मार्क्स के, नाइन से कम तो नहीं आएगा और पंद्रह से ज़्यादा भी नहीं आएगा। चलो भाई क्वेश्चन नंबर वन देखिए बबलू, आपको बोला गया है, ये क्वेश्चन हद बार रिपीट हुआ है। क्वेश्चन है <coughs> बहुत बार रिपीट हुआ दो हज़ार सोलह में, दो हज़ार पंद्रह में और भी कई बार।
सबसे पहले तो आपको ये बोला गया कि इसका नाम कर दो भाई, सारी बातें बाद में करेंगे, पहले इसका नाम कर दो। C two P two C L two E N two two positive. सारी बातें छोड़ो, नाम करो कमेंट सेक्शन में, जल्दी से स्पैम मारो नाम का, जल्दी से नाम, नाम कर दो बेटा। बेटा जिसका नाम क्या होगा बताइए? इसका नाम हो जाएगा, देखिए Cl को क्या बोलते हैं, क्लोरिडो, एन को क्या बोलते हैं, इथाइलिन डाइएमाइन। तो आप सबको ये तो पता ही है, क्या पता है आपको कि क्लोरिडो एक कॉम्प्लेक्स लिगेंड है क्या? क्लोरिडो कोई कॉम्प्लेक्स लिगेंड नहीं है, तो उसका नाम सिंपली, अच्छा क्लोरिडो में से और इथाइलिन डाइमाइन में से पहले किसका नाम आएगा? ऑब्वियसली क्लोरिडो का, क्योंकि अल्फाबेटिकल ऑर्डर में पहले वही आ रहा है। दो हैं तो डाई क्लोरिडो, उसके बाद डाई इथाइलिन डाइमाइन नहीं लिखेंगे क्योंकि इसके नाम में डाई आ रहा है, तो ये कॉम्प्लेक्स लिगेंड है, तो इसके लिए क्या इसके लिए क्या यूज करेंगे, bis ethylene diamine, ethylene diamine. और पीटी को क्या बोलेंगे बेटा, प्लेटिनम, प्लेटिनम, और लास्ट में क्या आएगा, आयन। क्यों आएगा आयन? क्योंकि ऊपर चार्ज लगा हुआ है। तो पीटी को क्या मान लोगे बेटा जी, पीटी को एक्स मान लोगे, सीएल हमारे पास दो है जिस पे चार्ज होता है माइनस वन, ईएन दो है, ईएन पे चार्ज होता है जीरो, इज इक्वल टू में हम पुट करेंगे प्लस टू, माइनस का टू उधर जाएगा प्लस का टू हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फोर, चतुर, है ना। अब इसका आइसोमर बनाएंगे, कैसे बनाएंगे भाई, कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है, तो सिक्स के लिए कुछ इस तरह से PT Cl Cl EN EN इधर टू पॉजिटिव, ये क्या बना, सिस की ट्रांस। बेटा जी अगर कम वाले मोनोडेंटेड लिगेंड इस पोजीशन पे लग जाते हैं तो वो ट्रांस होते हैं, अदरवाइज वो क्या होते हैं, सिस होते हैं। यहां पर पीटी ये Cl, ये Cl, इधर EN, EN और इधर 2 positive. Getting my point और नोट? यहां पर क्या बन जाएगा भाई, ये क्या बन गया, ट्रांस हो जाएगा। यस और नो बोलो, बोलते नहीं। अच्छा बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, लेट्स सी कितने बच्चे इसको सही कर सकते हैं। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। PT NH3 twice Cl2, आपसे पूछा गया कि इधर कौन सा आइसोमर हो सकता है, बताओ इधर कौन सा आइसोमर हो सकता है। ऑप्शन देता हूं, आप यस नो बोल देना। क्या इधर हाइड्रेट आइसोमर हो सकता है? हाइड्रेट नो, हाइड्रेट नहीं हो सकता, वाटर नहीं है। क्या इधर लिंकेज आइसोमर हो सकता है? नो, एम्बिडेंटेड लिगेंड भी नहीं है। क्या इधर कोऑर्डिनेशन आइसोमर हो सकता है? नो, को दो कोऑर्डिनेशन स्फीयर नहीं है। क्या इधर आयनाइजेशन आइसोमर्स हो सकता है? नो, क्योंकि लिगेंड्स की इंटरचेंजिंग ही पॉसिबल नहीं, क्योंकि बाहर काउंटर आयन नहीं है। क्या इधर ऑप्टिकल आइसोमर हो सकता है? ऑप्टिकल आइसोमर की कंडीशन क्या थी? कोऑर्डिनेशन नंबर 6 होना चाहिए, कम से कम एक बाइडेंटेड लिगेंड होना चाहिए, एक से ज्यादा हो सकता है, कम से कम एक होना चाहिए। नो, तो यहां पर सिर्फ कौन सा आइसोमर पॉसिबल है? इतने सारे ऑप्शन दे दिए, सिर्फ कौन सा आइसोमर पॉसिबल है भाई? इधर सिर्फ और सिर्फ ज्योमेट्रिकल आइसोमर पॉसिबल है। कौन सा आइसोमर पॉसिबल है बेटा? ज्योमेट्रिकल। तो बना दीजिए ज्योमेट्रिकल, कोऑर्डिनेशन नंबर 4 है, 4 के लिए कुछ इस तरह से। ज्योमेट्रिकल में क्या बनता है? Cis trans. मेरे हिसाब से ये कंसेप्ट सबका क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना। Cl, Cl, NH3, NH3, है ना, Cl, Cl, NH3, NH3, it is known as cis. अगर सेम लिगेंड सेम साइड है तो सिस होता है। और PT, NH3, NH3, Cl, Cl। और अगर सेम लिगेंड्स अपोजिट साइड में हो जाए, सेम लिगेंड्स अपोजिट साइड में हो जाए तो उसे क्या बोलेंगे बेटा जी हम लोग? ट्रांस बोल देते हैं, है ना। सेम लिगेंड्स अगर अपोजिट साइड में हो जाते हैं तो उसे क्या बोल देते हैं? Trans. Getting my point और नोट? बेटा जी आपसे ड्रॉ करने को पूछा जाता है या फिर आपसे पूछा जाता है कौन सा आइसोमर हो सकता है, ठीक है ना। क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल फॉर्म में बता दिया है। आगे बढ़ो भाई, आगे बढ़ो, नेक्स्ट बात करते हैं। बहुत शानदार सर, बहुत शानदार। एक क्वेश्चन है, लेट्स सी कितने बच्चे सही करते हैं। CO EN3 Cl3, सोच समझ के बताना कि यहां पर कौन सा आइसोमर पॉसिबल है, बताओ कमेंट सेक्शन में बता दो।
सर ज्योमेट्रिकल रिपीट कर दो भाई, थोड़ा सा पीछे देख ले, आ जाएगा। किया सबने? ओके ओके ओके, बहुत सारे एग्जाम्पल आ रहे हैं, लिंकेज आ सकता है, वेरी गुड, मुझे गर्व है तुम पे। अरे भाई लिंकेज के लिए एम्बिडेंटेड लिगेंड होना चाहिए। कौन सा एम्बिडेंटेड लिगेंड? ईएन कोई एम्बिडेंटेड लिगेंड होता है क्या? आयनाइजेशन, आयनाइजेशन भैया अनायनिक लिगेंड्स के बीच में इंटरचेंजिंग होगी, बाहर तो एक काउंटर आयन है जो अनायनिक है, अंदर तो कोई अनायनिक नहीं है। एक कह रहा है कोऑर्डिनेशन, ऐसे तो मत करो यार, ऐसे भी तुक्का, मतलब तुक्का मारो, कुछ सेंस तो हो। कोऑर्डिनेशन के लिए बताया था दो ब्रैकेट होने चाहिए। सुनो, यहां पर कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स बन रहा है और बाइडेंटेट लिगेंड भी है। कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स, अच्छा कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है, बाइडेंटेट भी है, तो ज्योमेट्रिकल हो सकता है क्या? ज्योमेट्रिकल के लिए डिफरेंट लिगेंड होने चाहिए, सेम लिगेंड्स नहीं, डिफरेंट लिगेंड्स होने चाहिए। इधर सेम है तो इधर Cl को ब्रेक कर दो, उड़ाओ इसको, Cl थ्री नेगेटिव हो जाएगा, थ्री Cl थ्री नेगेटिव नहीं होगा, थ्री Cl नेगेटिव हो जाएगा, और यहाँ पर CO EN थ्राइस इस पे थ्री पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर ओनली ऑप्टिकल आइसोमर होगा, ओनली ऑप्टिकल आइसोमर होगा मेरे बबलुओ। कर दो आ, कुछ इस तरह से। अच्छा ड्रॉ करने को नहीं बोला गया, सिर्फ पूछा गया था कौन सा है, तो हमने बता दिया ऑप्टिकल है। मैं फिर भी ड्रॉ करके दिखा रहा हूं। ईएन लगा दो, कहीं भी लगा दो, बस मिरर इमेज डिफरेंट आनी चाहिए। ईएन ईएन, ये थ्री सी एल को अलग कर दिया तो इस पे चार्ज कितना बढ़ गया, थ्री पॉजिटिव। और यहां पर क्या लगा दोगे, यहां पर क्या लगा दोगे आप लोग, मिरर। मिरर में क्या होता है, जो लेफ्ट होता है वो राइट हो जाता है, जो राइट है वो लेफ्ट हो जाता है। तो अच्छा ये बॉक्स ऐसे ही बनाना है, पीओ है ना, ये जो राइट है वो लेफ्ट कर दो, ऊपर ई एन है, नीचे भी ई एन है, और वो ई एन उधर है, और इस पे चार्ज है थ्री पॉजिटिव। इस तरह से होना था, जो लेफ्ट है वो राइट, जो राइट है वो लेफ्ट। क्लियर है बेटा? इस तरह से हो जाएगा। यही एग्जाम्पल है। हम्म, अच्छा मैंने तुम्हें बोला था ना होमवर्क भी दूंगा, होमवर्क भी दूंगा, तो पहला होमवर्क का क्वेश्चन लिख लो, कल डिस्कस भी करेंगे इसे। अंकित सर बहुत सोचते हैं तुम्हारे बारे में, तभी बोला कि सर बच्चों को होमवर्क भी दो तभी पढ़ेंगे ये। क्वेश्चन है draw the structure of, draw the, ये एक क्वेश्चन है, कई सारे होंगे। Draw the structure of optical isomers, कौन से हैं? C R C two O four thrice three negative, P T C L two E N two two positive, C R N H three twice, C L twice, E N positive. चलो ये तो एक क्वेश्चन हुआ। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है बेटा जी हमारे पास थ्योरीज। थ्योरीज थ्योरीज हमारे पास कई तरह की हैं। सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं वर्नर थ्योरी की, और यहां से क्वेश्चन किस तरह से पूछे जा सकते हैं वो भी हम बात करेंगे। Werner theory, Werner theory, don't worry, जल्दी जल्दी कर लेंगे, टेंशन मत लो। वर्नर थ्योरी, देखिए तीन थ्योरी थी, हर एक थ्योरी कुछ सेंस करती थी। वर्नर थ्योरी बहुत पुरानी थ्योरी है तो इसमें कई गलतियां भी थी, ठीक है। ये बोलता है किसी भी मेटल की दो तरह की वैलेंसी होती है, प्राइमरी सेकेंडरी, प्राइमरी सेकेंडरी। तो यहां से याद रखो ट्रिक क्या रहेगी, पोस्ट ऑफिस, पोस्ट ऑफिस से चिट्ठी, पोस्ट ऑफिस से चिट्ठी। क्या मतलब हुआ पोस्ट ऑफिस से चिट्ठी का? दो तरह की वैलेंसी है। पी का मतलब प्राइमरी वैलेंसी, प्राइमरी वैलेंसी कौन सी होती है? ऑक्सीडेशन स्टेट। और जो आपकी सेकेंडरी वैलेंसी होती है, सेकेंडरी वैलेंसी क्या होती है बेटा? कोऑर्डिनेशन नंबर। क्या होती है? Coordination number. जो प्राइमरी वैलेंसी ऑक्सीडेशन स्टेट होती है, ऑक्सीडेशन स्टेट यानी चार्ज, चार्जेबल है, आयनाइजेबल है, और जो आयंस होते हैं वो नॉन डायरेक्शनल होती है। हम्म, सेकेंडरी वैलेंसी जो होती है कोऑर्डिनेशन नंबर है, जुड़ गए हैं, परमानेंट बॉन्ड बन गया है, नॉन आयनाइजेबल होती है और, अ, डायरेक्शनल होती है। परमानेंट बॉन्ड बन जाता है तो डायरेक्शन पता चल जाती है, डायरेक्शनल होती है। क्लियर है?
एग्जाम्पल की बात करें मेरे बबलू, एग्जाम्पल की बात करें, जैसे कि आपको बोला गया C O N S three six C L three, आपको बोला गया बताओ इसकी, अ, प्राइमरी वैलेंसी कितनी है, सेकेंडरी वैलेंसी कितनी है। सेकेंडरी वैलेंसी क्या होता है बेटा बताइए, सेकेंडरी वैलेंसी क्या होता है? Secondary valency is coordination number, primary valency is oxidation state. तो पहले ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लो, क्या करोगे, सीओ को क्या मान लोगे, एक्स, एन एस थ्री कितने हैं सिक्स, एन एस थ्री पे चार्ज कितना होता है जीरो, सी एल कितने हैं थ्री, सी एल पे चार्ज कितना होता है माइनस वन, इज इक्वल टू में इस पूरे पे कोई चार्ज नहीं है तो जीरो, एक्स इज इक्वल टू कितना हो जाएगा थ्री। तो primary valency is oxidation state and oxidation state कितनी है बेटा जिसकी, प्राइमरी वैलेंसी इज थ्री। अगली बात करो secondary valency, secondary valency is coordination number, और कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है भाई, coordination number, number of coordinate bond कितने बनेंगे लिगेंड्स के द्वारा। Secondary valency is six. Getting my point और नॉट? हम्म, आई थिंक तो क्लियर होगा सबको, क्या बोलते हो? प्राइमरी वैलेंसी ऑक्सीडेशन स्टेट होती है थ्री है, सेकेंडरी वैलेंसी सिक्स हो जाएगी। हम्म, अगर मैं सीओ के साथ लगाऊं इस तरह से लगा सकता हूं, देखिए N S three, N S three ligand है, परमानेंट बॉन्ड बनाते हैं, डायरेक्शनल होते हैं, तो परमानेंट बॉन्ड बना के दिखा दिया आपने। और जो सीएल है, देखिए जो प्राइमरी वैलेंसी है वो सीएल की वजह से है, एन एस थ्री की वजह से तो नहीं है, सीएल की वजह से है। और जो प्राइमरी वैलेंसी होती है वो आयनाइजेबल होती है, तो आयनाइजेबल होती है तो कुछ इस तरह का बॉन्ड बना के दिखाते हैं। ये सीएल हो गया, ये सीएल हो गया, ये सीएल हो गया। प्राइमरी वैलेंसी ऑक्सीडेशन स्टेट होती है जो कि आयनाइजेबल होती है, जिसकी वजह से ऑक्सीडेशन स्टेट आई है उसको आप डॉटेड लाइन से दिखाते हो। जो सेकेंडरी वैलेंसी होती है वो कोऑर्डिनेशन नंबर होती है, परमानेंट बॉन्ड होता है तो उसको आप सॉलिड लाइन से दिखाते हो। हम्म, दूसरा एग्जांपल ट्राई कर लेते हैं, दूसरा एग्जांपल ट्राई कर लेते हैं, ध्यान से समझना। अच्छा, पेपर में कैसे क्वेश्चन आएगा वो भी मैं बताऊंगा और प्रीवियस ईयर में कैसे कैसे आए वो देखेंगे। C O N S three C L three, comment section में बता दो एक बार तो इसकी प्राइमरी और सेकेंडरी वैलेंसी क्या है, मैं भी बताऊंगा बट आप लोग भी ट्राई कर लो। प्राइमरी और सेकेंडरी, प्राइमरी क्या होती है ऑक्सीडेशन स्टेट, सेकेंडरी क्या होती है कोऑर्डिनेशन नंबर।
जी भाई शिवम, दोनों का ही स्ट्रक्चर आपको बनाना पड़ेगा प्राइमरी और उसमें। चलिए तो इसको x मान लो, एन एच थ्री कितनी है 3, 0, सी एल कितनी है 3, माइनस वन इज इक्वल टू में इस पूरे पे कोई चार्ज नहीं है तो 0, x is equal to 3। Oxidation state कितनी हो गई बेटा, 3 हो गई है। अच्छा ये तो आपको पता है ना कि जो प्राइमरी वैलेंसी है वो किसकी वजह से आ रही है, प्राइमरी वैलेंसी किसकी वजह से आ रही है, प्राइमरी वैलेंसी आपकी आ रही है Cl की वजह से। और जो सेकेंडरी वैलेंसी है वो किसकी वजह से आ रही है, सेकेंडरी में तो इसका भी रोल है, इसका भी रोल है। वैसे सेकेंडरी वैलेंसी होगी कितनी, कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है, कोऑर्डिनेशन नंबर इज 6, तो कर दीजिए CO, coordination number 6 है, 6 के हिसाब से स्ट्रक्चर बना दो, ध्यान से समझना इसको। तो यहां पर क्या लगेगा, primary valency sorry secondary valency जो कोऑर्डिनेशन नंबर है वो एन एच थ्री की वजह से है और Cl की वजह से भी है, ठीक है। सेकेंडरी वैलेंसी नॉन डायरेक्शनल होती है, परमानेंट बॉन्ड बना के दिखाते हो, बना दिया। जो प्राइमरी वैलेंसी है वो ऑक्सीडेशन स्टेट है, और ऑक्सीडेशन स्टेट किसकी वजह से होती है भाई, ऑक्सीडेशन स्टेट किसकी वजह से होती है, ऑक्सीडेशन स्टेट आपकी होती है Cl की वजह से। तो जहां पर Cl है वहां पर डॉटेड वाले बॉन्ड भी बना दो, मतलब एक लिगेंड से दो तरह की वैलेंसी भी पॉसिबल है, प्राइमरी भी सेकेंडरी भी। यहां पर Cl ने प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों तरह की वैलेंसी बना के दिखाई है। हम्म, क्लियर है? चलिए आगे मूव करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है भाई हमारे पास, अब यहां से इस में पेपर में क्वेश्चन किस तरह से आएगा, पेपर में क्वेश्चन प्राइमरी सेकेंडरी वैलेंसी वाला कंसेप्ट क्लियर है, प्राइमरी सेकेंडरी क्लियर है। सोनिया बेटा primary means oxidation state, oxidation state जो आएगी, इतने सारे एग्जांपल किए हैं, प्राइमरी मींस ऑक्सीडेशन स्टेट। चलिए प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन किस तरह से आया मैं आपको बताता हूं, बहुत बार आया है। अगर 2016 में आया इससे क्वेश्चन, 2019 में आया है इससे क्वेश्चन, 2020 में आया है इससे क्वेश्चन। इस टॉपिक से क्वेश्चन कैसे आता है मैं बताता हूं कि आपको बोला गया C R C L three dot six H two है, उसे डाला गया excess of A G N O three में, एक्सेस ऑफ, ध्यान से समझना बेटा, <coughs> अरे भाई, एक्सेस ऑफ AgNO3 में। तो आपको बोला गया पहले कि बाहर मुझे मिल रहे हैं 3 moles of AgCl, 3 moles of AgCl। एक बार और ट्राई करके देख लेते हैं कि शायद ये हो जाए, कॉपी पेस्ट। यार ये इस पे क्यों ऊपर चिपक रहा है, बन नहीं रही बात, चलो ठीक है बाद में सीखेंगे। C R C L three dot six H two O है, इसमें आपने डाल दिया एक्सेस ऑफ AgNO3 और आपको 2 मोल्स ऑफ AgCl मिल रहा है। C R C L three dot six H two O है, इसमें आपने डाल दिया एक्सेस ऑफ AgNO3 और आपको 1 मोल ऑफ AgCl मिल रहा है। अब इस कंसेप्ट को समझने का प्रयास करते हैं कि मैं आपको कहना क्या चाह रहा हूं। इस तरह से बेटा ये पेपर में क्वेश्चन आएगा, ठीक है ना, इसको आपने अच्छे से करना है। देखिए बेटा जी, आपको बोला गया है, क्या बोला गया है, 3 moles of AgCl। 3 moles of AgCl कब बन सकते हैं, जब Cl बाहर हो तो बाहर कर दो 3 Cl, समझना। 3 मोल्स ऑफ AgCl कब बन सकते हैं, जब बाहर 3 Cl हो। 2 मोल्स ऑफ AgCl कब बन सकते हैं, जब बाहर 2 Cl हो। 1 मोल ऑफ Ag, 1 mole of AgCl कब बन सकता है, आज ना सिस्टर का बर्थडे था यार, तो बाहर चले गए, ना चाहते भी कोल्ड ड्रिंक पी ली, और मुझे पता था कोल्ड ड्रिंक पी के ना दिक्कत होएगी, और दिक्कत हो रही है, गले में बार बार थोड़ी थोड़ी खराश होती है और खांसी उठना स्टार्ट। चलो थ्री मोल्स ऑफ AgCl मतलब बाहर तीन Cl, two moles of AgCl मतलब बाहर दो Cl, three moles of AgCl मतलब बाहर एक Cl। अच्छा, तो इधर थ्री Cl को आपने बाहर कर दिया तो बाकी बचा क्या? बाकी बच गया C R H two O six. इधर आपने दो Cl को बाहर कर दिया तो एक Cl को अंदर लेना पड़ेगा, C R H two O six बच गए। मैं आपको पहले बता चुका हूं अंदर मैक्सिमम कितने लिगेंड्स आ सकते हैं, छह आ सकते हैं। तो एक Cl तो आ चुका, अंदर क्या आएगा, H2O कितने आएंगे, फाइव। एक H2O को बाहर लेना पड़ेगा, एक H2O को बाहर लेना पड़ेगा। दोबारा बताता हूं, दोबारा बताता हूं आपको। देखो बेटा, जितने मोल्स ऑफ AgCl बनाने हैं उतने Cl बाहर लेने पड़ेंगे, उसकी वजह से AgCl बनेगा। तो हमारे पास तीन Cl थे, एक Cl को आपने बाहर कर दिया तो अंदर कितने Cl रहेंगे, दो Cl तो अंदर ही रहेंगे। छह H2O है, छह H2O में से कितने H2O अंदर रहेंगे भाई? देखिए दो Cl जब अंदर कर दिए तो H2O कितने रह सकते हैं अंदर, चार। ये Cr कितने H2O बाहर आ जाएंगे, कितने H2O बाहर आ जाएंगे भाई, टू टाइम्स ऑफ H2O बाहर आ जाएंगे। क्या आपको ये बात समझ में आ गई? क्या आपको ये बात समझ में आ गई? इसको थोड़ा सही लिख देता हूं। इधर वन मोल ऑफ AgCl बना रहे हैं तो बाहर एक Cl लेंगे, तो टोटल तो तीन Cl है। जब टोटल तीन Cl है, जब एक Cl को बाहर ले लिया तो दो Cl को अंदर लेना पड़ेगा। छह H2O है, दो Cl ऑलरेडी आ चुके हैं, तो H2O कितने रहेंगे अंदर, चार। बाकी H2O को बाहर जाना पड़ेगा, टू टाइम्स ऑफ H2O बाहर और अंदर Cr। क्या सबको ये कंसेप्ट क्लियर है? क्या सबको ये कंसेप्ट क्लियर है? इस तरह से अगर क्वेश्चन आ गया तो बना लोगे। बोलो, एक क्वेश्चन और करवा रहा हूं, बिल्कुल ditto copy. Sir Cl primary valency कैसे हुआ ये बता दो। चलो भाई एक बार भी मैं ये सन्ना जो है बता देता हूं। C R C L three N S three thrice है। सारे बच्चे मुझे बताओ यहां पर सेकेंडरी वैलेंसी क्या है, प्राइमरी मत बताओ, सेकेंडरी बताओ। सेकेंडरी वैलेंसी क्या होती है? सेकेंडरी वैलेंसी, सेकेंडरी वैलेंसी is coordination number, है ना, पोस्ट ऑफिस से चिट्ठी, primary is oxidation state, secondary is coordination number. तो कितना कोऑर्डिनेशन नंबर है, number of ligands, number of coordinate bond कितने बनेंगे, 6, चलो 6 हो गया। अब प्राइमरी वैलेंसी क्या होती है, ऑक्सीडेशन स्टेट, ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लो, एक्स सी एल कितने हैं, 3, माइनस वन, एन एस थ्री कितने हैं, 3, जीरो इज इक्वल टू में इस पूरे पे कोई भी चार्ज नहीं है, माइनस का 3 उधर जाएगा, प्लस का 3 हो जाएगा। अब मेरे बबलू मुझे एक बात बताओ कि ये जो प्लस थ्री चार्ज बना है ये किसकी वजह से बना है, ये Cl की वजह से बना है कि NH3? भैया NH3 पे तो जीरो चार्ज था, Cl की वजह से तो ये चार्ज बना है, और जब Cl की वजह से ये चार्ज बना है तो प्राइमरी वैलेंसी किसकी वजह से आ रही है भाई? आई थिंक क्लियर होगा। चलो अब एक भाई साहब पिछले वाले कंसेप्ट को बोलना समझ में नहीं आया बेटा जी। देखो अगर आप ये कह रहे हो जानबूझ के तो बहुत गलत बात है, बहुत गलत बात है कि भाई इतनी रात को पढ़ाया जा रहा है और तुम मस्तियां कर रहे हो जानबूझ के, तो बहुत गलत है। क्योंकि एक एक चीज के तीन, तीन एक एग्जांपल समझ में नहीं आया होगा, दो नहीं आए होंगे, तीन भी नहीं आए। और हाँ अगर आपको सीरियस में नहीं आया तो मैं समझा रहा हूं, मैं समझा रहा हूं। चलिए एक क्वेश्चन है, समझना बेटा। C O C L three dot six N S three, आपने इसको डाल दिया एक्सेस ऑफ AgNO3 में, क्या डाल दिया, एक्सेस ऑफ AgNO3 में, और 3 मोल्स ऑफ AgCl बन गए। बेटा AgCl कब बन सकता है? देखो आपको याद होगा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की जो ब्रैकेट होती है उसको तो ब्रेक नहीं कर सकते, तो Cl को बाहर होना चाहिए। अगर 3 मोल्स ऑफ AgCl बनाने तो 3 Cl बाहर होने चाहिए, अगर 2 मोल्स ऑफ AgCl बनाने हैं तो 2 Cl बाहर होने चाहिए, अगर 1 मोल ऑफ AgCl बनाना है तो 1 Cl बाहर होना चाहिए। भैया क्योंकि अंदर वालों को तो नहीं तोड़ा जा सकता, आपको 3 मोल्स ऑफ AgCl बनाने हैं तो आप क्या करोगे, 3 Cl को बाहर लिख दोगे, बाकी जो बच गया उसको अंदर लिख दो। CO NH3 कितने टाइम से, 6 टाइम है बेटा। बात क्लियर हुई? एक और करा देता हूं इसी से। जैसे कि आपको किसी ने बोल दिया कि भाई 2 मोल्स ऑफ AgCl है बेटा, 2 मोल्स ऑफ AgCl, तो बताइए भाई अगर 2 मोल्स ऑफ AgCl है तो बाहर कितने Cl रखने पड़ेंगे आपको? अगर 2 मोल्स ऑफ AgCl है तो बाहर रखने पड़ेंगे 2 मोल्स ऑफ Cl। टोटल तो 3 है सर Cl, 2 Cl बाहर रख दिए, एक को अंदर ले आओ सर, तीनों को बाहर कर दो ना बेटा। अगर 3 बाहर रख दिए तो 3 मोल्स बनेंगे AgCl के, बट हमने तो सिर्फ 2 बनाने हैं, तो एक को अंदर ले आओ।
एक को अंदर ले आओ, Cl एक को अंदर ले आए। NH3 छह है, अंदर जगह छह की होती है, छह में से एक जगह Cl ने घेर ली है, तो NH3 कितने बचेंगे अंदर, NH3 कितने बचेंगे अंदर, पांच। एक NH3 को बाहर जाना पड़ेगा, NH3 neutral ligand है, ये कुछ नहीं करेगा बाहर, और यहां पर CO। आगे बढ़े, नेक्स्ट मूव करें, नेक्स्ट मूव करते हैं। अच्छा मैंने बता दिया ना, संडे को हेलोअल्केन हेलोएरीन का session है, संडे को हेलोअल्केन हेलोएरीन का session है, और उससे पहले बेसिक मैं आज और कल में करा दूंगा। And very good morning to all, है ना। हम ऐसा होता है डेली मिलते हैं, हैं एक दिन की I think आज कल की तो शुरुआत भी मुझसे हुई थी, एंडिंग भी मुझसे हो रही है, अगले दिन की शुरुआत भी मुझसे ही हो रही है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं valence bond theory. Valence bond theory, valence bond theory का जो आप यूज करोगे ना, वो आप करोगे क्या करने में, वैलेंस बॉन्ड थ्योरी का आप लोग यूज करोगे एक तो ज्योमेट्री बताने में, और दूसरा क्या बताने में भाई, मैग्नेटिक करैक्टर बताने में, मैग्नेटिक करैक्टर बताने में। अब देखिए क्या क्या हो सकता है, दो तीन केस समझ लो, मस्त समझ में आएगा। एग्जाम्पल बहुत डिटेल में मैं तुम्हें करवा दूंगा। हम हमारे सिलेबस में कोऑर्डिनेशन नंबर फोर के लिए है, कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स के लिए है, अच्छे से नोट कर लेना। कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स, अ, फोर है तो हाइब्रिडाइजेशन हो सकती है डी एस पी टू और एस पी थ्री। अगर एस पी थ्री है तो वहां पर ज्योमेट्री होगी टेट्राहेड्रल, और अगर डी एस पी टू है तो ज्योमेट्री होगी स्क्वायर प्लेनर। अगर कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है, दो, दो तरह की ज्योमेट्री हो सकती है, D two S P three, S P three, D two. अच्छा, ये जो D two S P three होता है जिसमें डी अंदर की तरफ होता है ना, इसे बोलते हैं inner orbital complex, inner orbital complex. और जिसमें बाहर की तरफ होता है डी, इसे बोलते हैं आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स। और यहां पर ज्योमेट्री क्या होती है बेटा, ऑक्टाहेड्रल होती है। क्या होती है ज्योमेट्री आपकी? ऑक्टाहेड्रल होती है। तो इसके बाद अगर कहीं पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो तो वो क्या होगा भाई? अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो तो वो सबस्टांस आपका पैरामैग्नेटिक होगा। क्या होगा? पैरामैग्नेटिक। और अगर कोई कहीं पर पेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो तो वो क्या होगा बेटा जी आपका? डायमैग्नेटिक होगा। क्या होगा? डायमैग्नेटिक होगा। अगर कोई पैरामैग्नेटिक है तो उसकी मैग्नेटिक मोमेंट निकालनी आ सकती है। अ, परसों आई थिंक कराया था मैंने आप लोगों को, अ, कौन सी थ्योरी थी? D and F block element में, है ना। D and F block element में मैंने आपको सिखाया था कि मैग्नेटिक मोमेंट कैसे निकालते हैं। Magnetic moment is mu, mu का फॉर्मूला क्या होता है? Root N into N plus two unit होती है इसकी बी एम, और एन का मतलब क्या होता है? Number of unpaired electron, number of unpaired electron. अगर कहीं पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ज्यादा है किससे? पेयर्ड इलेक्ट्रॉन से, पेयर्ड इलेक्ट्रॉन से, तो उसको बोलेंगे हम लोग हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स। क्या बोलेंगे उसको? High spin complex. और अगर कहीं पर पेयर्ड इलेक्ट्रॉन ज्यादा हो जाएं अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन से, उसे हम बोल देंगे लो स्पिन कॉम्प्लेक्स। क्या बोल देंगे? Low spin complex. सर कैसे कह रहे हो? मैं बताता हूं। अगर किसी के पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, सिंगल ज्यादा है, ज्यादा घूमने फिरेंगे, और घूमना फिरना हाई स्पिन, ज्यादा घूम रहा है। और जैसे शादीशुदा होते हैं, मैं ज्यादा नहीं घूमता, मैं घर ही पड़ा रहता हूँ सारा दिन, ठीक है ना, क्योंकि वाइफ को आंसर करना पड़ता है कहाँ गया था, किसके साथ था, और उससे बचने के लिए मैं सोचता हूँ छोड़ो यार, घर ही रहता हूँ, ठीक है ना। और अगर पेयर्ड इलेक्ट्रॉन ज्यादा होंगे तो वो लो स्पिन होगा। चलिए कोऑर्डिनेशन नंबर 5 भी है भैया, ऐसे तो कोऑर्डिनेशन नंबर 2 भी है, 3 भी है, बट <coughs> सिलेबस में हम इन्हीं को पढ़ते हैं मेरे भाई। <coughs> चलिए, अच्छा एक ना कंसेप्ट होता है, जैसे सी एन हो गया, अभी मैं बताऊंगा अभी थोड़ी देर में, सी हो गया, एन एच थ्री हो गया, एन ओ टू हो गया, ये C N C O, N H three, N O two, these are strong ligand. ये घर के बड़े हैं, जैसे घर के बड़ों का काम होता है शादी करवा देना, वैसे इनका काम होता है अनपेयर को देख के पेयर करवा देना। These are, these are strong ligand, these are strong ligand which force unpaired electron to become paired. Unpair को पेयर बनने के लिए सिर्फ ये, इसके अलावा जो भी हैं वो सब वीक लिगेंड्स होते हैं, वो पेयरिंग नहीं करवा सकते। एक बार ये सारा चिपकाओ, क्वेश्चन कैसे आएंगे, उनसे कैसे डील करना है, वो सब हम लोग देख लेते हैं। बढ़िया मस्त एग्जांपल ट्राई करते हैं, मजा आ जाएगा यार, मजा आ जाएगा। जल्दी से चिपका दो, मैं हट जाता हूं। कर दिया, करें तो चलिए, आपको बोला गया क्या, F E C N six three negative है, F E C N six three negative है, आपको बोला गया एक्सप्लेन वीबीटी, इस पे आपको वैलेंस बॉन्ड थ्योरी को एक्सप्लेन करना है। अगर तीनों थ्योरीज में से मैं बोलूं किसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा है, किससे ज्यादातर चांसेस है कि क्वेश्चन पूछा जाए, तो बेटा वो वैलेंस बॉन्ड थ्योरी ही है। सबसे ज्यादा चांस है कि इसी से क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो सबसे पहला काम क्या करो, इसका नाम कर दो यार आप लोग। नाम क्या होगा बेटा जी, छह है तो हेक्सा, सीएन को क्या बोल देंगे साइनो, एफई को क्या बोल देंगे फेरेट, क्या बोल देंगे फेरेट, क्योंकि ऊपर नेगेटिव चार्ज है। और लास्ट में क्या लगा देंगे आयन, क्या लगा देंगे आयन। ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लो, आती होगी निकालनी। एफई को क्या मान लोगे एक्स, सीएन कितने हैं सिक्स, सीएन पे charge minus one is equal to इस पूरे पे charge minus three, X minus का सिक्स उधर जाएगा प्लस का six, six minus three that is three.
Point number one, F E three positive की कॉन्फ़िगरेशन कर दो। एफ ई थ्री पॉजिटिव का एटॉमिक नंबर होता है 26, कॉन्फ़िगरेशन सिखाई थी, 26 के हिसाब से कॉन्फ़िगरेशन करोगे तो क्या आएगा, A R eighteen, four S two, three D six, three plus है तो थ्री माइनस होगा, माइनस कहां से होगा भाई, माइनस होगा एस में से, तीन निकालने हैं ना, दो एस में से गए, एक डी में से जाएगा तो डी में फाइव हो जाएगा, डी में क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। हम्म, तो इसके बाद क्या होगा भाई बताइए, तो कर दो डी में फाइव कर दो, ये है थ्री डी, ये है फोर एस, ये है फोर पी, और जरूरत पड़ने पे हम फोर डी भी लिख सकते हैं, जरूरत पड़ने पे हम फोर डी भी लिख सकते हैं। और जनरली आपको फोर डी लिखने की जरूरत तब पड़ेगी जब हमारे पास वीक लिगेंड्स हो। बट सी एन आपको दिखाई दे रहा होगा, सी एन तो कैसा लिगेंड है, सी एन तो एक स्ट्रॉन्ग लिगेंड है, तो डी में कर दो, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पांच, ठीक है, डी में पांच, एक दो तीन चार पांच, एस में कुछ नहीं है, पी में कुछ नहीं है। Come to the point, C N. अच्छा ये आपने कॉन्फ़िगरेशन करी है आयरन की, कॉम्प्लेक्स की नहीं करी, कॉम्प्लेक्स की अब करोगे। एफ ई, टेंशन मतलब दो तीन एग्जांपल करूंगा, मस्त क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा concept. F E C N six three negative है, बताओ भाई, F E C N six three negative है, कैसे करेंगे? हम्म, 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 हाँ तो आप लिखोगे C N is a strong ligand which force, which force unpaired electron to become paired. जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन को क्या बनने पे मजबूर कर देगा, which force unpaired electron to become paired, है ना। चलो ठीक है सर, पेयरिंग करवाओ, घर के बड़े हैं शादी करवा देंगे। इसको यहां भेज दिया जाएगा, एक दो, इसको यहां भेज दिया जाएगा, एक दो, इसको कहीं नहीं भेजते सकते, ये सिंगल रहेगा। कुछ ऐसे होते हैं जो सिंगल रहते हैं, उनका घर के बड़े भी कुछ नहीं कर सकते, इसके लायक कोई है ही नहीं, ठीक है ना। तो ये आपने आयरन के इलेक्ट्रॉन भर दिए, अब आएगी लिगेंड्स के इलेक्ट्रॉन्स की बारी।
बेटा जी ये है थ्री डी, ये है फोर एस और ये है फोर पी। हम्म, अच्छा अगर आपको पता हो लिगेंड्स क्या करते हैं, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं। तो एक लिगेंड दो इलेक्ट्रॉन को लेके आता है, तो एक ऑर्बिटल में देखो, एक ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन जा सकते हैं और लिगेंड लोन पेयर को डोनेट करता है, तो एक ऑर्बिटल में एक ही लिगेंड आता है। और लिगेंड को, लिगेंड कितने हैं, सिक्स हैं। हम इस कांटे से दिखाएंगे, क्रॉस से दिखाएंगे कि हाँ एक में एक ही लिगेंड है। कितने लिगेंड है टोटल, छह, एक दो तीन चार पांच और ये छह। तो यहां से सबसे पहली बात कि इसकी हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी, बताओ हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी भाई। अंदर वाले डी में कितने लिगेंड गए हैं, दो, डी टू, एक एस में गया है, तीन पी में गए हैं, D two S P three. Hybridization D two S P three है, ज्योमेट्री क्या हो जाएगी बताइए, D two S P three है तो ज्योमेट्री क्या होगी, ऑक्टाहेड्रल होगी। पैरामैग्नेटिक होगा कि डायामैग्नेटिक होगा भाई, ये पैरामैग्नेटिक होगा कि डायामैग्नेटिक होगा? सिंस इधर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, सिंस इधर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, देखो ना ये रहा अनपेयर्ड, सिंगल है भाई के पास, it is paramagnetic, it is paramagnetic. Paramagnetic क्यों? Due to the presence of unpaired electron, क्योंकि इधर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। तो म्यू कैलकुलेट कर सकते हैं, म्यू का फॉर्मूला क्या होगा, root N into N plus two, where N is number of unpaired. कितने अनपेयर हैं भाई, सिर्फ एक अनपेयर है, one into one plus two that is three, root three root three B M, one point seven one nine कुछ इस तरह से आ जाएगा, सेवन थ्री नाइन, ठीक है ना। इसके बाद अब देखो इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स है कि आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स है बताओ। डी टू अंदर वाले डी का यूज किया है लिगेंड्स की फीलिंग के लिए, तो it is an inner orbital complex. कैसा कॉम्प्लेक्स है, इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स है। अगली बात, लो स्पिन है हाई स्पिन है, पेयर्ड चार है अनपेयर एक है, पेयर्ड ज्यादा है तो एक लो स्पिन कॉम्प्लेक्स है, ज्यादा घूम फिर नहीं पाएगा, जिंदगी में इतना मजा इसके है नहीं। बीएम की full form, very good, BM होता है बोहर मैग्नेटॉन।
आगे मूव करें, आगे मूव करें। चलो भाई एक और क्वेश्चन ट्राई कीजिए, मैं ही करवा देता हूं, दिक्कत ही क्या है। जैसे कि बबलू F E F six three negative, आपको बोला गया explain VBT on this, valence bond theory इस पे एक्सप्लेन करनी है, की जा सकती है कि नहीं वैलेंस बॉन्ड थ्योरी को अगर इसको पे एक्सप्लेन करना हो तो। हम्म, चलो आपको दिया एक मिनट, ट्राई कर लीजिए, एक मिनट दे दिया, ट्राई कर लीजिए। पूरी वीबीटी एक्सप्लेन करनी है, पूरी वैलेंस बॉन्ड थ्योरी एक्सप्लेन करनी है। चलो मैं कर रहा हूं भाई, इसका नाम कर दो सबसे पहले तो हेक्सा, एफ को क्या बोल देंगे फ्लोरिडो, फ्लोरिडो, एफ को क्या बोल देंगे क्योंकि ऊपर नेगेटिव चार्ज है, फेरेट, ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लेना, थ्री आएगी, थ्री आयन। एफ ई थ्री पॉजिटिव की कॉन्फ़िगरेशन कर दो आप लोग। एफ ई का एटॉमिक नंबर कितना होता है ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स के हिसाब से क्या हो जाएगी A R eighteen four S two three D six, अठारह दो बीस छः छब्बीस, थ्री प्लस मतलब थ्री माइनस, माइनस कहाँ से होगा भाई एस में से फोर एस जीरो और थ्री डी में क्या हो जाएगा, थ्री डी में फाइव कर दीजिए, ये थ्री डी, ये फोर एस, ये फोर पी। डी में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, डी में कितने इलेक्ट्रॉन हैं पांच, एक दो तीन चार पांच। ये आपने कॉन्फ़िगरेशन किसकी की है, आयरन की। अब कॉन्फ़िगरेशन कर दो कॉम्प्लेक्स की, F E F six three negative, इसकी कॉन्फ़िगरेशन करनी है तो कर दीजिए। मतलब अब आपको देखिए फ्लोरीन कोई स्ट्रॉन्ग लिगेंड नहीं है, स्ट्रॉन्ग लिगेंड मैंने आपको बता दिया कौन कौन से हैं।
C N, C O, N S three, N O two. वैसे तो एक सीरीज करेंगे अभी, ठीक है ना, तो ये तो पेयरिंग नहीं करवा सकता, तो ये है थ्री डी। अब इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग नहीं होगी तो इलेक्ट्रॉन ऐसे रहेंगे एक दो तीन चार और ये पांच। थ्री डी के बाद कौन आएगा? फोर एस, फोर एस के बाद कौन आएगा? फोर पी, और क्योंकि वीक फील्ड लिगेंड है तो फोर डी की भी जरूरत पड़ेगी, फोर डी, ठीक है ना। अब लिगेंड जो होता है एक ऑर्बिटल में एक लिगेंड आता है, तो छह लिगेंड है, एक दो तीन चार पांच छह। तो यहां से हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगी? S P three D two, यही होगा ना, एक इधर दो तीन चार पांच छह। अब इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग नहीं हो सकती है। अगर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होता, अगर मैं पिछले केस में बात करूं तो उधर C N is a strong ligand which force unpaired electron to become pair, single को उसने पेयर करवा दिया था, बट वो ऐसा नहीं कर सकता है, वो ऐसा नहीं कर सकता है। Hybridization S P three D two है, ज्योमेट्री क्या हो जाएगी? ज्योमेट्री क्या हो जाएगी बेटा? ज्योमेट्री हो जाएगी ऑक्टाहेड्रल। क्या हो जाएगी? ऑक्टाहेड्रल, ठीक है। अगली बात, पैरामैग्नेटिक होगा डायमैग्नेटिक होगा, क्योंकि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो it is paramagnetic in nature. Paramagnetic due to what? Due to unpaired electron, ठीक है। एक बात हो गई। दूसरी बात पे आ जाओ, मैग्नेटिक मोमेंट निकाल लोगे, अनपेयर्ड है तो मैग्नेटिक मोमेंट भी निकाल लो। मैग्नेटिक मोमेंट क्या होएगा? Root n into n plus two, where n is number of unpaired. कितने अनपेयर्ड हैं? पांच। Root five into five plus two, five plus two seven, seven into five, root thirty five B M. आगे मूव करो, नेक्स्ट क्या हो जाएगा बताइए? इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स है कि आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स है? क्योंकि बाहर वाले डी का यूज किया है तो एक ऐसा कॉम्प्लेक्स है, एक आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स है। लो स्पिन है कि हाई स्पिन है? क्योंकि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बहुत ज्यादा है, पेयर तो इवन एक भी नहीं है, जिंदगी मजे में है, तो यहां से आप बोल सकते हो कि ये हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स है। कैसा कॉम्प्लेक्स है बेटा? ये एक हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स है। हाइब्रिडाइजेशन नहीं समझ में आया सना बेटा, हाइब्रिडाइजेशन कैसे करते हैं?
एक लिगेंड कहाँ गया है? एस में, तो आपने लिख दिया एस में। तीन लिगेंड कहाँ गए हैं? एक दो तीन, पी में, पी थ्री लिख दिया। डी में कितने गए हैं? दो, तो डी टू लिख दिया। पिछले केस में आ जाओ, इसमें पहले लिगेंड्स कहाँ गए थे? डी में गए थे, दो, एक दो, तो डी टू लिख दिया। फिर एस में गया था एक, एस लिख दिया। पी में गए थे तीन, पी थ्री लिख दिया। बेटा जी बात क्लियर होती है कि नहीं होती है? बेटा जी अब ब्रेक नहीं होगी, अब तो सीधी छुट्टी होगी, अब ब्रेक नहीं होगा। आगे मूव करें। होमवर्क में एक और क्वेश्चन लिखो, explain VBT, explain VBT on ZnCl4 2 negative and NiCN4 2 negative। याद रखिए नेक्स्ट क्लास जब भी होगी तो मैं इनको पूछूंगा कि भाई ये हुआ कैसे है। सर छुट्टी कब तक? बेटा जी अंतिम सांसें गिन रही है क्लास, वेंटिलेटर पे जा चुकी है, कभी भी सांस भूल सकती है। चलो भाई नेक्स्ट बात करते हैं, क्या है भाई? Crystal field theory, crystal field theory या क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग थ्योरी क्या होती है? इसे हम लोग सी एफ टी भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं बेटा? सी एफ टी। क्लियर है? अब सी एफ टी का क्या है? ये मान के चलती है ligands are assumed to be point negative charge, point negative charge, and there is, and there is electrostatic, electrostatic force of attraction, force of attraction between ligands and central metal atom. Ligands के बीच में और सेंट्रल मेटल एटम के बीच में कौन सी है भैया? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, एक तरह से आयनिक बॉन्ड है, ठीक है ना। लिगेंड्स अपना नेगेटिव चार्ज लेके आते हैं, इलेक्ट्रॉन लेके आते हैं। डी ऑर्बिटल के पास खुद के इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो क्या होगा, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन एक दूसरे को रिपेल करेंगे, जिसकी वजह से जो डी ऑर्बिटल है वो स्प्लिट हो जाएगा, डी ऑर्बिटल जो है वो बंट जाएगा। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग थ्योरी बोलते हैं। गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? तो दो तरह के कॉम्प्लेक्स हो सकते हैं। एक हो सकता है टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स, देखिए दो तरह के कॉम्प्लेक्स हो सकते हैं बेटा, ध्यान से समझना। एक हो सकता है, अच्छा आपको पता है ना डी के बारे में, डी ऑर्बिटल के पाँच ऑर्बिटल होते हैं। अरे यार डी के क्या हो सकते हैं भैया, फाइव ऑर्बिटल्स हो सकते हैं, क्या होते ही हैं। कौन कौन से होते हैं, एक होता है डी एक्स वाई, एक होता है डी वाई जेड, एक होता है डी जेड एक्स, एक होता है D x square minus Y square, एक होता है D Z square. D X Y को कर दो, डी एक्स वाई में क्या करोगे बेटा, डी एक्स वाई में क्या करोगे, जैसे एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, डी की शेप क्या होती है बताइए, डी की शेप होती क्या है, डी की शेप होती है डबल डंबल, डबल डंबल होती है। तो एक्स और वाई एक्सिस के बीच में डंबल बनाओगे, ठीक है ना। वाई जेड में क्या करोगे, किसी को भी वाई किसी को भी जेड बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बिटवीन द एक्सिस डंबल बनने होते हैं। जेड एक्स में क्या करोगे, जैसे जेड हो गया, ये एक्स हो गया, जेड और एक्स एक्सिस के बीच में डंबल बना दोगे। X square minus Y square में क्या हो जाएगा, X square minus Y square में जैसे इसको आपने एक्स एक्सिस बोल दिया, इसको वाई एक्सिस बोल दिया, ऑन द एक्सिस डंबल बनेंगे, on the axis. D Z square में जैसे जेड है, जेड एक्सिस पे डंबल बनेगा और दूसरे वाला देखिए डी की शेप डबल डंबल होती है ना, दूसरे वाले डंबल को पोजीशन नहीं मिलती तो वो ऐसे ही घूमता रहता है, तो ऐसे ही घूमता रहता है। क्लियर है ना। चलिए भाई ऐसे क्यों बेइज्जती कर रहे हो यार। तो इन्हें क्या बोलते हैं, ये जो बिटवीन द एक्सिस बनते हैं इन्हें बोलते हैं टी टू जी। क्या बोलते हैं, टी टू जी। और इन्हें क्या बोलते हैं, ये जो ऑन द एक्सिस बन, बनते हैं इन्हें बोलते हैं easy. Easy T two G triply generated और इजी क्या होता है, इक्वली जनरेटेड। ठीक है ना। अब दो तरह के कॉम्प्लेक्स होते हैं, एक होता है टेट्राहेड्रल, कोई ऐसा कॉम्प्लेक्स होता है बेटा टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स, और एक होता है ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स। समझने का प्रयास करना ध्यान से। इसको याद रख सकते हो ओ टी टू करके, मैंने इसको याद रखा हुआ है O T two, O T two. क्या मतलब हुआ सर, जैसे कि ये मेरे पास डी ऑर्बिटल है, ये मेरे पास क्या होगा, डी ऑर्बिटल, इसे बोलते हैं डी जनरेट डी ऑर्बिटल। क्या बोलते हैं, डी जनरेट डी ऑर्बिटल। तो जो टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स है ना उसमें टी टू ऊपर चला जाएगा। टी टू के अगर आपको याद हो तीन ऑर्बिटल होते थे, तो तीन ऊपर और दो नीचे। जैसे यह है डी जनरेट डी ऑर्बिटल, यहां पर हमारे पास है डी जनरेट डी ऑर्बिटल, एक दो तीन चार पांच, ठीक है। इसमें इजी ऊपर जाएगा, इजी किसको बोलते थे, दो को बोलते थे, दो वाले को इजी बोलते थे, तो इजी ऊपर चला गया और ये टी टू जी नीचे हो जाएगा। अच्छा, टी टू जी वालों का नाम क्या था, D X Y, D Y Z, D Z X, ये D X square minus Y square, ये डी जेड स्क्वायर। इधर ये इजी ऊपर है, D X square minus Y square, D Z square, इधर ये हो जाएगा D X Y, D Y Z, D Z X. क्यों होता है ये भी एक अलग कंसेप्ट है, इस पे फिर कभी हम बहुत डिटेल में बात कर लेंगे, है ना, क्योंकि एग्जाम्स में नहीं पूछी जाती है चीजें। अभी सिंपली याद रख लो, O A T two, O A मतलब ऑक्टाहेड्रल में इजी ऊपर जाएगा और टेट्राहेड्रल में टी टू ऊपर जाएगा। क्लियर है ना। अब अगली बात समझो, जो तीन है, जो तीन है इनकी एनर्जी होती है टू बाई फाइव, और जो दो हैं उनकी एनर्जी होती है थ्री बाई फाइव। रिपीट कर रहा हूं, जो दो हैं उनकी एनर्जी होती है थ्री बाई फाइव और जो तीन है उनकी एनर्जी होती है टू बाई फाइव। ये लेवल है, इसे बोलते हैं बैरी सेंटर। अगर कोई इससे ऊपर है तो उसकी एनर्जी प्लस में होगी, अगर कोई इससे नीचे है तो उसकी एनर्जी माइनस में होगी। अगर कोई इस बैरी सेंटर वाले लेवल से ऊपर है तो उसकी एनर्जी प्लस में होगी, इसकी एनर्जी माइनस में होगी। इनके बीच का ये जो एनर्जी गैप है, अगर आप टेट्राहेड्रल के लिए बात कर रहे हो तो ये डेल्टा टी होता है, और अगर आप ऑक्टाहेड्रल के लिए बात कर रहे हो तो डेल्टा ओ होता है। अगर कभी आपसे डेल्टा टी और डेल्टा ओ में रिलेशन पूछा जाए तो याद रखिए डेल्टा टी जो होता है फोर बाई नाइन टाइम्स होता है of delta O. Delta T जो होता है वो फोर बाई नाइन टाइम्स होता है ऑफ डेल्टा ओ। यही कुछ बातें हैं। हाँ, एक बात समझिए, अगर यहां पर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड आ गया, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड ज्यादा एनर्जी पुश करता है, ज्यादा स्प्लिटिंग हो जाती है। अगर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड आएगा तो ज्यादा स्प्लिटिंग हो जाएगी भाई। क्लियर है? एग्जाम्पल ट्राई करें, एग्जाम्पल ट्राई करें, दो तीन एग्जाम्पल कर लेते हैं सो दैट कि कंसेप्ट तुम्हें क्लियर हो जाए, है ना। वैसे ज्यादा क्वेश्चन इससे रिलेटेड नहीं बनते हैं, बहुत ज्यादा क्वेश्चन इससे रिलेटेड बनते नहीं है।
दोबारा से बताता हूं बेटा, समझो, जहां पर सबकी एनर्जी इक्वल होती है उसे क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं डीजनरेट डी ऑर्बिटल। अगर मैं आपको बोलूं कि ये एक ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है, ऑक्टाहेड्रल में क्या होगा? ऑक्टाहेड्रल में क्या होगा भैया? टी टू ऊपर जाएगा। ऑक्टाहेड्रल में क्या होगा? टी टू ऊपर जाएगा कि नहीं जाएगा? मान के चलो इधर वीक फील्ड, ये इधर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, ऑक्टाहेड्रल में टी टू नहीं, इजी ऊपर जाएगा। ऑक्टाहेड्रल में ओए होता था ना, ओए, सो सॉरी ओए होता था। ऑक्टाहेड्रल में इजी ऊपर जाता है, इजी यानी दो, और टी टू जी नीचे। इसमें अगर यहां पर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड ना होके एक वीक फील्ड लिगेंड होता, क्या इन दोनों में कुछ बातें समझ में आ रही है तुम्हें? क्या इन दोनों में कुछ बातें समझ में आ रही है आपको? ये इजी है, ये टी टू जी है, ये इजी है और ये टी टू जी है। बताइए कौन सी बातें? पहली बात तो ये कि जो स्ट्रॉन्ग फील्ड है उसमें गैप ज्यादा होता है, वीक फील्ड जो है उसमें गैप कम होता है। अगर आपने नोटिस किया हो, अगर आप नोटिस कर रहे हो, इजी जो है वो ज्यादा ऊपर है, इजी ज्यादा ऊपर है और टी टू जी कम नीचे है। इसमें भी जो इजी है वो ज्यादा ऊपर है, जो टी टू जी है वो कम नीचे है। कोई बच्चा इसका रीजन बताएगा? अगर आपको बताओ, मैंने बोला था जो दो है उसकी एनर्जी होती है थ्री बाई फाइव और जो तीन है उसकी एनर्जी होती है टू बाई फाइव। जो दो है उसकी एनर्जी होती है थ्री बाई फाइव, जो तीन होते हैं उसकी एनर्जी होती है टू बाई फाइव। नीचे है तो माइनस, ऊपर है तो प्लस। ये दो पॉइंट नीचे जाता है, वो तीन पॉइंट ऊपर चला जाता है। ये एक रीजन होता है, ठीक है। एक क्वेश्चन कर लेगा सो that कि तुम्हें एक बार में क्रिस्टल क्लियर। अच्छा, ये थ्योरी कहां पर आती है? ये थ्योरी मोस्टली आपको कलर बताने के काम आती है कि कोई सब्सटेंस कलर्ड होगा, कलरलेस होगा, और कलरलेस में भी कई सारे कंसेप्ट हो सकते हैं। चलो भाई एक क्वेश्चन कराते हैं, दो क्वेश्चन कर लेते हैं। एक है C O F six three negative, एक है सी ओ एफ सिक्स नहीं C N six थ्री नेगेटिव, क्लियर है? इसको कर लो। तो सीओ की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आएगी अगर आप कैलकुलेट कर सकते हो तो थ्री प्लस आ जाएगी, है ना। दोनों ही केसेस में ऑक्सीडेशन स्टेट निकालो, थ्री प्लस आएगी। कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगी, A R eighteen four S two three D seven, है ना। सीओ के लिए ट्वेंटी सेवन होता है ना, ट्वेंटी सेवन होता है, तो कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगी, A R eighteen four S two three D seven. Three plus मतलब थ्री माइनस, माइनस कहाँ से होगा भाई, इधर से, ये थ्री डी सिक्स, इधर से थ्री डी सिक्स। समझो एफ एक कैसा लिगेंड है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है कि वीक फील्ड लिगेंड है? एफ एक कैसा लिगेंड है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है कि वीक फील्ड लिगेंड है? एफ एक वीक फील्ड है। अच्छा, ये टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स है कि ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है? कॉम्प्लेक्स कैसा है? ऑक्टाहेड्रल है। ऑक्टाहेड्रल है तो स्प्लिटिंग क्या होगा, इजी ऊपर जाएगा, ये इजी है और ये टी टू जी है। इजी को लिख दो D X Y, sorry D X square minus Y square, D Z square, ये D X Y, D Y Z, D Z X, इनके बीच का जो गैप होता है वो डेल्टा ओ होता है, ठीक है। डी में कितने इलेक्ट्रॉन है? छह, एक दो तीन चार पाँच छह, समझना बेटा, छह इलेक्ट्रॉन है। इलेक्ट्रॉन इधर जाएंगे, एक दो तीन, चले गए। अब फोर्थ इलेक्ट्रॉन ऊपर जाएगा कि नीचे रहेगा, बोलो? फोर्थ इलेक्ट्रॉन ऊपर जाएगा कि नीचे रहेगा? क्योंकि गैप कम है तो वो ऊपर जा सकता है। हर कोई सिंगल, हर कोई चाहता है अकेले रहना, सिंगल तो चलो कोई नहीं चाहता रहना, क्योंकि गैप कम है ना, तो वो इलेक्ट्रॉन ऊपर चला जाएगा। फोर फाइव, अब नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा, वो नीचे चला जाएगा। अब इधर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, पैरामैग्नेटिक है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो ये क्या भी है, कलर्ड है। क्या है ये, कलर्ड है। यहां पर इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग हो पाई है क्या? ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग नहीं हो पाई, यानी कि डेल्टा ओ से ज्यादा एनर्जी है पी की, पेयरिंग एनर्जी नहीं हो पाती है, तो पेयरिंग एनर्जी मतलब वहां पर ज्यादा है। अगर आपको डेल्टा ओ निकालना आ जाए तो डेल्टा ओ कैसे निकाल लोगे? नीचे कितने इलेक्ट्रॉन है? चार। नीचे कितने इलेक्ट्रॉन है भाई? चार। और इनकी एनर्जी कितनी होगी? नीचे वाले हैं तीन है, तीन की एनर्जी कितनी होती है? टू बाई फाइव और माइनस की होती है। ऊपर वाले दो हैं, दो की एनर्जी कितनी होती है? थ्री बाई फाइव, क्योंकि ऊपर है तो उसकी एनर्जी प्लस की होती है। चार, नीचे चार, उनकी energy, uh, two by five, two by five को अगर मैं लिखना चाहूं तो माइनस जीरो पॉइंट फोर। ऊपर दो हैं, उनकी एनर्जी कितनी लिखी जाएगी? प्लस जीरो पॉइंट सिक्स, तो minus one point six plus one point two that is minus zero point four. बात क्लियर है? बस अंतिम सांसें गिन रही है बेटा, ये लास्ट एग्जांपल है। तो अगर मैं इस केस में आ जाऊं, अब क्या होगा? पहले तो बात, एक ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है, ऑक्टाहेड्रल में क्या होगा? स्प्लिटिंग कुछ इस तरह से होगी, ओए इजी ऊपर जाएगा और जो गैप है वो ज्यादा होगा कम होगा भाई? जो गैप है वो ज्यादा होगा कि कम होगा? गैप जो है बहुत ज्यादा होगा। पहले तो डी में छह इलेक्ट्रॉन भर दो, एक दो तीन चार पांच छह। इसे क्या बोलते हैं जो इजी वाले हैं? D X square minus Y square D Z square. अच्छा गैप पता ना ज्यादा क्यों है? सी एन एक स्ट्रॉन्ग लिगेंड है, ज्यादा एनर्जी देगा तो ज्यादा गैप होगा। वीक फील्ड लिगेंड है, ज्यादा गैप नहीं हो पाया। स्प्लिटिंग यही होगी, इजी ऊपर टी टू जी नीचे। ठीक है बेटा, ये हमारे पास इजी है और ये हमारे पास टी टू जी है। इसे बोलते हैं D X Y D Y Z D Z X. तो एक दो तीन। अब मुझे बताओ फोर्थ इलेक्ट्रॉन ऊपर जाएगा कि नीचे रहेगा? अगर यहाँ पे याद हो, यहाँ पे थोड़ा सा गैप है, होता है ना कि भाई पुल क्रॉस करना है, पुल छोटा सा है, छलांग मार के चला जाएगा उधर, बट इधर तो गैप बहुत ज्यादा है, ऊपर जा ही नहीं पाएगा, जा ही नहीं पाएगा, तो उसको नीचे रहना पड़ेगा। फोर फाइव सिक्स, कलर होगा कलरलेस होगा बोलो?
कलर होगा कलरलेस होगा। सर ये कैसे पता चलेगा टेट्राहेड्रल है ऑक्टाहेड्रल है? भाई अगर लिगेंड छह है तो ऑक्टाहेड्रल होगा, अगर लिगेंड चार है तो टेट्राहेड्रल होगा। क्लियर है बेटा? आगे मूव करो। इट इज, इसकी जिंदगी रंगीन है भाई, रंगीन कह रहा हूं, रंगहीन है, क्योंकि भाई के सारे के सारे पेयर्ड हैं, और क्योंकि पेयरिंग हो चुकी है, मतलब पेयरिंग के लिए एनर्जी की रिक्वायरमेंट ही नहीं है। इधर पेयरिंग नहीं हो पाई थी, तो यानी कि पेयरिंग वाली एनर्जी ज्यादा है, पेयरिंग करवाने के लिए एनर्जी चाहिए। इधर पेयरिंग हो गई है, यानी पेयरिंग की एनर्जी कम है, है ना भाई। ऑक्टाहेड्रल वाले की एनर्जी बहुत ज्यादा थी, पेयरिंग हो गई इलेक्ट्रॉन्स की। और अगर आपको यहाँ पे डेल्टा ओ निकालना हो, डेल्टा ओ कैसे निकलेगा? नीचे कितने इलेक्ट्रॉन हैं? छह, और नीचे वालों की एनर्जी कितनी होती है? देखो बेटा रिपीट कर रहा हूं, ये होता है बैरी सेंटर, यहां पर होती है एनर्जी जीरो, इससे नीचे वालों की माइनस होती है, इससे ऊपर वालों की प्लस होती है। जो दो है उसकी एनर्जी होती है थ्री बाई फाइव, जो तीन है उसकी एनर्जी होती है टू बाई फाइव। ये नीचे है तो इसकी एनर्जी माइनस होगी, ये ऊपर है तो इसकी एनर्जी प्लस होगी। ये माइनस का टू बाई फाइव यानी कि ये माइनस का जीरो पॉइंट फोर, और ये कितना हो जाएगा minus two point four, two point four. Clear है? लास्ट टॉपिक, बिल्कुल last topic, spectrochemical series. Last topic है spectrochemical series. Spectrochemical series, spectrochemical series क्या होती है बेटा? Arrangement of various ligands, various ligands in the increasing order, in the increasing order of their CFSE। आपने अलग-अलग लिगेंड्स को उनके इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगाना है, CFSE, crystal field splitting energy के इंक्रीजिंग ऑर्डर में। याद करने की ट्रिक क्या है बता देता हूं। आएगी बारात कल फरीदाबाद से, ओ बैल को पानी पिला दे, पानी पिला दे। उड़ता हुआ अमीन मिलेगा, उड़ता हुआ अमीन मिलेगा इन नॉर्थ कनाडा और कोलंबो। इनकी एनर्जी कम होती है, ये वाटर से नीचे वाले जो वाटर से पहले जो होते हैं वीक माने जाते हैं, और वाटर के बाद जो होते हैं इन्हें स्ट्रॉन्ग बोला जाता है, ठीक है ना। वाटर यहाँ पर बीच में होता है। रिपीट कर रहा हूं ट्रिक को। ट्रिक क्या है? आएगी बारात कल फरीदाबाद से, ओ बैल को पानी पिला। ओक्स मतलब बैल होता है, बैल को पानी पिला दे। उड़ता हुआ अमीन मिलेगा कहां पर? इन नॉर्थ कनाडा या फिर कोलंबो, दो देश में घूमता है वो, कनाडा में या फिर कोलंबो में, कोलंबो श्रीलंका। सर वहां माइनस जीरो फोर कैसे आया? ओनली फॉर स्टडी। ओ हो हो भाई, माइनस टू बाई फाइव है ना, minus two by five zero point four होगा। इसके हर एक ऑर्बिटल की energy minus two by five है। ऊपर वाले की बात करें, ऊपर वाले की एनर्जी कितनी है? थ्री बाई फाइव। दो की एनर्जी तीन बटा पांच होती है, तीन की एनर्जी दो बटा पांच होती है। Three by five is zero point six होता है, दैट्स वाई इसको जीरो पॉइंट सिक्स से किया। समझ में आ गया? समझ में आ गया? ओनली फॉर स्टडी भाई, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो चलिए that's all in today's class. I hope आप सबने लेक्चर को एंजॉय किया होगा। एंड मेरे हिसाब से मेरा सबसे लेट तक का session है ये। आज तक मैंने जीवन में कितनी, कभी इतनी लेट तक नहीं पढ़ाया है, ऑनलाइन नहीं पढ़ाया है, मे बी ऑफलाइन तो बहुत बार पढ़ाया होगा। That's all in today's class. Thank you so much for joining. Please अगर आपने session को लाइक नहीं किया, लाइक जरूर कर देना। और हाँ, कहीं से मेरे एफर्ट्स अच्छे लगते हैं तो आप इसे अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर सकते हो। सिर्फ ये सपोर्ट चाहिए और कुछ भी नहीं। होमवर्क मैंने दे दिया है, ये आपका होमवर्क है, दिखा देता हूँ कहाँ पर है। ये आपका होमवर्क है, इसको अच्छे से कर लेना, मतलब पता लग जाएगा आपको ये चैप्टर कितना अच्छे से समझ में आया है। कल अच्छा, इस लेक्चर के नोट्स मिल जाएंगे टेलीग्राम चैनल जो कि Unacademy क्लास इलेवन टू ट्वेल्थ है, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी होगा। और भाई साहब मेरी कम्युनिटी में मिल जाएंगे। कल मैं, कल से मैं डायमंड क्वेश्चंस की सीरीज स्टार्ट कर रहा हूं। बहुत सारे बच्चे हैं जो जीरो पे स्टैंड करते हैं, जिनको लगता है हमें कुछ भी नहीं आता। बेटा डेली की डेली पंद्रह बीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराऊंगा आने वाले बीस पच्चीस दिन। एक प्रॉमिस करता हूं कि हर दिन की क्लास से तुम्हारे दो से तीन नंबर पक्के होंगे। अगर पच्चीस दिन है, मिनिमम दो नंबर मान के चलो तो पचास नंबर पक्के हैं, और तीन नंबर मान के चलोगे तो पचहत्तर। चलो पचहत्तर नंबर का तो पेपर नहीं होता है, बट हाँ दो से तीन नंबर की डेली की डेली पंद्रह से बीस क्वेश्चन होंगे। सारी classes totally free of cost होंगी, जिनका लिंक आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। मेरी कम्युनिटी, मेरी कम्युनिटी जरूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। और कल मैं फिफ्टीन गोल्ड क्वेश्चन करवाने वाला हूं ऑफ के M N O four K two C R two seven. Hundred percent तीन नंबर का क्वेश्चन बनेगा, हंड्रेड परसेंट। आ जाना, एक घंटे क्लास होगी लगभग। क्लास का टाइमिंग होगी थ्री थर्टी टू फोर थर्टी, सताईस एक को, इसके कल मतलब आज ही है। और रात को बेसिक ऑफ ऑर्गेनिक कराऊंगा, क्योंकि संडे से हम लोग यूट्यूब पे सिकंदर बैच में ऑर्गेनिक स्टार्ट करने वाले हैं। तो बहुत सारे बच्चों को रहता है कि सर हमें तो ऑर्गेनिक पढ़नी है, तो बेटा बहुत अच्छे से ऑर्गेनिक भी हम लोग कर रहे होंगे, बट उसका बेसिक बहुत जरूरी है। And thank you so much for this much support. और बस यही चाहता हूं कि आपके मार्क्स बहुत अच्छे हैं और सिर्फ तुम एक बार बोल दो कि हाँ यार कहीं पर भारत सर ने अच्छा पढ़ाया था, दिन रात मेहनत करी थी हमारे साथ। सिर्फ ये सुनने का लालच और कोई लालच है नहीं तुमसे। अपने जूनियर्स को बोल रहे हो कि हाँ यार भारत सर से पढ़ना, हमने उनसे पढ़ा था, उन्होंने बहुत मेहनत करी थी हमारे साथ। चलिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर, कर देना, वीडियो को लाइक नहीं किया कर देना, सो दैट किसकी रीच बढ़े, और कोई लालच नहीं है कि लाइक से मुझे ज़्यादा पैसे मिलते हैं। चलिए बाय बाय, ख्याल रखिए, God bless you all, please take care, जय हिंद, ख्याल रखिए। और कल की क्लास का लिंक आपको कमेंट में मिल जाएगा। Please take care.